मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ आपके महत्वपूर्ण पॉइंट हैं और याद रखिए ये वो पॉइंट हैं जो आपकी परीक्षाओं में इनसे क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। और आप देखेंगे MPPSC हो गया, व्यापम के और भी एग्जाम हो गए, SI दरोगा, पुलिस, शिक्षक भर्ती, पटवारी, इनमें इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो आप लोगों को यहाँ क्या करना है, आपको अपने कान मतलब कानों से सुनना है और आंखों से देखना है। और जिस तरह से आप लोग देखते हैं ना कि आप लोग किसी धार्मिक ग्रंथ को सुनते हैं, जब कहीं कथा हो रही हो, भागवत हो रही हो, तो आप लोगों को पूरा याद हो जाता है। बस एक से दो बार आप लोग देखिए और निकल जाइएगा, ठीक है। इसमें लेकिन याद रखिए वही महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो पूरी संभावना है कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं और रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश का जो मध्य प्रदेश नाम है ये किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और मध्य प्रदेश को आप जानते हैं हृदय प्रदेश कहते हैं, सोया प्रदेश कहते हैं, टाइगर प्रदेश कहते हैं, नदियों का मायका कहते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप सभी जानते हैं कि 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का गठन हुआ था। और आप सभी को ये भी मालूम होगा 1 नवंबर सन 2000 को छत्तीसगढ़ अलग हुआ था मध्य प्रदेश से। अगर क्षेत्रफल की बात करें तो 3,08,252 वर्ग किलोमीटर है। और याद रखिए कुछ विवाद वाला हिस्सा है, अमरकंटक की किरार घाटी, ये विवाद चल रहा है। ये अगर हम लोग इसे भी जोड़ लें तो ये आपको देखने को मिलेगा। अगर इसे हटा दें यहाँ से तो 308,244 वर्ग किलोमीटर लगभग देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये आप देखेंगे 308,252 वर्ग किलोमीटर, यानी कि 3,08,252 वर्ग किलोमीटर आपको देखने को मिलेगा। और यही किताबों में अक्सर देखेंगे आप। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का राजस्थान के बाद आप सभी जानते हैं दूसरे नंबर पर आता है। छत्तीसगढ़ जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था, मध्य प्रदेश पहले नंबर पर था। किसके मामले में? क्षेत्रफल के मामले में, लेकिन अब दूसरे नंबर पर, पहले पर राजस्थान। इसकी अगर हम लोग उत्तर से दक्षिण लंबाई की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि 605 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम की बात करें तो 870 किलोमीटर। और अपने पड़ोसी राज्यों की बात करें तो गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा। और मध्य प्रदेश के 14 जिलों से आप देखेंगे कि आपकी कर्क रेखा होकर गुजरती है। इसमें आप देखेंगे अनूपपुर हो गया, शहडोल, उमरिया, जबलपुर, कटनी, दमोह, सागर, विदिशा, भोपाल, सीहोर, राजगढ़, याद रखिए उज्जैन, आगर मालवा और रतलाम। पहले शाजापुर से होकर जाती थी, लेकिन आप जानते हैं कि आगर मालवा के अलग होने के बाद अब आगर मालवा से होकर जाती है। इन्हें रट लीजिए, कई बार क्वेश्चन इससे आ जाते हैं। अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, जबलपुर, कटनी, दमोह, सागर, विदिशा, भोपाल, सीहोर, राजगढ़, उज्जैन, आगर मालवा और रतलाम, ठीक है।
राजधानी भोपाल, भोपाल पहले एक रियासत हुआ करती थी 1956 में, इसे आप जानते हैं राजधानी बनाया गया था। और भोपाल जिला कब बना था? याद रखिए 1972 में इसे पूर्ण जिले का दर्जा मिला था। ये राजधानी जब बनी थी आप समझिए उस समय कोई भोपाल जिला नहीं हुआ करता था। मध्य प्रदेश का वर्तमान स्वरूप आप सभी जानते हैं कि 1 नवंबर सन 2000 में आपका छत्तीसगढ़ अलग हो जाता है और मध्य प्रदेश क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर आ जाता है। इसके उपनामों की बात करें तो नदियों का मायका, क्योंकि आप जानते हैं कि 236 से अधिक नदियां यहाँ से बहती हैं। हृदय प्रदेश, आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश बीच में होने के कारण। सोयाबीन राज्य, क्योंकि भारत में सबसे अधिक राज्य सोयाबीन आपका मध्य प्रदेश में ही होता है। मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि जबलपुर में इसकी पीठ है और इसकी दो खंड पीठ है, एक इंदौर में देखने को मिलेगी, दूसरी ग्वालियर। मध्य प्रदेश की भाषा की बात करें हिंदी हो गया, पशु बारहसिंघा, पक्षी दूधराज, वृक्ष बरगद, सफेद लीली पुष्प है इसका, खेल मलखम्ब, नेत राई, नाट माच। राज्य में बोली जाने वाली बोलियां निवाड़ी, मालवी, बुंदेलखंडी, बघेलखंडी, गोंडी। ऊर्जा राजधानी सिंगरौली, बेडन। औद्योगिक राजधानी इंदौर। ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी। और याद रखिए मध्य प्रदेश में 29 लोकसभा सीटें हैं, जिसमें आप देखेंगे 4 अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई हैं और 6 आपकी अनुसूचित जनजाति के लिए। अनुसूचित जनजाति सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में ही देखने को मिलेगी। तो 4 अनुसूचित जाति यानी कि एससी के लिए और 6 अनुसूचित जाति यानी कि एसटी के लिए आरक्षित की गई है। मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 देखने को मिलेगी और एक आंग्ल भारतीय हटाने की बात की जा रही है। 104वां जो आपका संविधान संशोधन बात हो रही है इसी से संबंधित। तो 200 सीटों में से आप देखेंगे 35 आपकी अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई हैं और 47 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित की गई हैं। 35 अनुसूचित जाति एससी के लिए और 47 अनुसूचित जनजाति के लिए। मध्य प्रदेश में आप देखेंगे 313 के आसपास आपके विकासखंड देखने को मिलेंगे और 89 इसमें आप देखेंगे आदिवासी विकासखंड। राज्यसभा की बात करें तो मध्य प्रदेश में आपको 11 सीटें देखने को मिलेगी और आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश में अब 10 संभाग हो गए और 52 जिले हो गए, क्योंकि आपका निवाड़ी भी जिला बन चुका है टीकमगढ़ से अलग करके। नगर निगम की बात करें तो 16 देखने को मिलेगी, नगर पालिकाएं आपकी 99 हो गई हैं, ठीक है, ये आप छोड़िए। मध्य प्रदेश की जलवायु शीतोष्ण मानसूनी है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता हूं वन लाइनर में। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला दतिया हो। देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार बात कर रहे हैं। अगर आपसे अभी अगर दतिया की जगह निवाड़ी दिया होगा अगर ऑप्शन में कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है, तो याद रखिए निवाड़ी है, निवाड़ी है, निवाड़ी है, और जनसंख्या में भी निवाड़ी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी तहसील सुवासरा ये रतलाम की देखने को मिलेगी। क्षेत्रफल से सबसे बड़ी तहसील रौन भिंड की। और मध्य प्रदेश का सबसे भौगोलिक विभाग मालवा का पठार, बड़ा भौगोलिक विभाग। और सबसे कम वर्षा आप देखेंगे गोहद भिंड में, सबसे अधिक वर्षा पचमढ़ी में। सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग NH3, सबसे छोटा NH6 NH76, ठीक है, 76। और राज्य का पहला सौर ग्राम कस्तूरबा ग्राम इंदौर। Railway भर्ती बोर्ड का मुख्यालय भोपाल। सबसे प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति भील। राज्य का प्रथम विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश के इंदौर में सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दे आप देखेंगे 32.9% देखी गई है, यानी कि आप देखिए जनगणना के अनुसार 10 साल में वृद्धि दर। सबसे कम वृद्धि दर अनूपपुर में 10.3 और सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला इंदौर, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला निवाड़ी। और अगर 2011 दिया गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में कौन सा जिला सबसे छोटा है तो हरदा लगा के आना है। गोकुल ग्राम योजना अकबर ग्रामपुर भोपाल से चालू हुई थी। अयोध्या नगरी योजना राहुल नगर भोपाल से शुरू हुई थी। मध्य प्रदेश का सबसे अधिक तापमान गंज बसौदा में रिकॉर्ड किया गया। विश्व विरासत में शामिल मध्य प्रदेश के 3 स्थान शामिल हैं, खजुराहो, सांची और भीमबेटका। खजुराहो, सांची, भीमबेटका। 2000 अगर हम लोग 11 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की बात करें तो आप देखेंगे इसकी 7,26,26,809 जनसंख्या देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश का लिंगानुपात बात करें तो 931 देखने को मिलेगी। लिंगानुपात का कहने का मतलब सीधा सा इतना है कि आपकी पुरुषों में 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है, यानी कि आप देखिए, ठीक है, सबसे अधिक लिंगानुपात आप देखेंगे बालाघाट में 1021 और सबसे कम लिंगानुपात भिंड में 837 देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश की साक्षरता दर 70, 69, 70 के परसेंट के करीब है। जनसंख्या का 21.2% भाग अनुसूचित जनजाति का है और अनुसूचित जाति की बात करें तो 15.6% भाग देखने को मिलेगा। प्रदेश में सबसे साक्षर जिला की बात करें जबलपुर 81.1%, सबसे कम साक्षरता अलीराजपुर में। और देखिए मध्य प्रदेश का ही नहीं पूरे भारत का भी ये अलीराजपुर सबसे कम साक्षर जिला है। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या घनत्व 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि 236 व्यक्ति रहते हैं वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व 855 आप देखेंगे ये भोपाल का देखने को मिलेगा। सबसे कम 94 डिंडोरी का देखने को मिलेगा। प्रदेश की सबसे बड़ी नर्मदा नदी है जिसकी लंबाई आप जानते हैं 1077 किलोमीटर है और इसकी पूरी लंबाई की बात करें कि मध्य प्रदेश के बाहर भी तो 1312 किलोमीटर देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी आप जानते हैं धूपगढ़ है और इसकी ऊंचाई आप देखेंगे 1350 किलोमीटर, माफ करिए 1350 मीटर, किलोमीटर कहा। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के मध्य भाग से जाती है और आप सभी जानते हैं कि 14 जिलों से होकर जाती है। High security animal disease laboratory Bhopal में देखने को मिलेगा, जहां पर बर्ड फ्लू वायरस का वैक्सीन तैयार किया गया था। मध्य प्रदेश में माही, चंबल, कालीसिंध, बेतवा, पार्वती, सिंध, कुआरी, कूनो, पहुंच, धसान, केन, टॉन्स, सोनार, बहुटी, नर्मदा, तवा, ताप्ती, शक्कर, हिरन, जोहिला, मंदाकिनी, गोपद, बनास, कोलार, बिछिया, हलाली, कुल्लांस, कालिया, सोत, सतना, बिहड़ भी नदियां मध्य प्रदेश से ही प्रभावित होते हैं। और 2001 की जनगणना के अनुसार हम लोग बात करें तो ये साक्षरता की बात की जा रही, छोड़िए। महिला साक्षरता में बात करें तो कम पढ़ी लिखी महिला साक्षरता यहाँ देखेंगे 59.2% और पुरुषों में 72.3%, 72.73%। देखिए आप सभी जानते हैं कि देश में अधिकतर मामले में यही आपको, क्योंकि हमारा समाज पितृसत्तात्मक है और भेदभाव किया जाता है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले 5 जिले हैं इंदौर, जबलपुर, सागर, भोपाल और रीवा। अब मध्य प्रदेश के कुछ आपके मेले भी हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग, इनसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। सिंहस्थ मेला आप जानते हैं कि उज्जैन में लगता है प्रत्येक 12 वर्ष पर। नागाजी का मेला मुरैना में लगता है। पीर बुधान का मेला ये शिवपुरी में लगता है। हीरामन का बाबा का मेला एक ग्वालियर में। तेजाजी का मेला ग्वालियर में। जोगेश्वरी देवी का मेला अशोकनगर में। करीला मेला करीला अशोकनगर में। सिंगाजी मेला पिपलिया पश्चिमी निमाड़ में। चंडी देवी का मंदिर मेला सीधी में। काना बाबा ये आप देखेंगे सोडलपुर हरदा। कालूजी महाराज मेला पिपलिया खुर्द खरगोन। धमोनी उर्स ये सागर में। शहाबुद्दीन उलिया उर्स ये नीमच में। बड़े बाबा का मेला कुंडलपुर दमोह में। जलविहार का मेला छतरपुर में। बरमान घाट मेला नरसिंहपुर। कुंडेश्वर या कुंडलेश्वर ये टीकमगढ़ में MP। Deori मेला सागर। सोनागिरी मेला दतिया। हीरा भूनिया मेला ग्वालियर। मेहर माता का मंदिर ये आपको सतना जिले में देखने को मिलेगा, यहीं लगता है। रामजी वाला बाबा मेला होशंगाबाद। मंदाता मेला खंडवा। त्रिवेणी मेला रतलाम। भोजपुर मेला भोजपुर रायसेन में। सलकनपुर मेला सलकनपुर सीहोर में। ये आप लोग मेलों से भी आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। साहित्य एवं ललित कला अकादमियों को भी याद रखिए, इनसे भी डायरेक्ट पूछ लेता है। कालिदास अकादमी कहाँ देखने को मिलेगी? उज्जैन में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1977 में। कालिदास अकादमी 1977 में उज्जैन में है। भारत भवन 1982 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल में। साहित्य परिषद 1954 में स्थापना हुई थी भोपाल में। हिंदी ग्रंथ अकादमी 1969 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल में। कला परिषद 1952 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल में। उर्दू अकादमी 1976 में इसकी स्थापना हुई थी, कहाँ है? भोपाल में। आदिवासी लोक कला परिषद 1980 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल। संस्कृत अकादमी 1985 ये भी भोपाल में। तुलसी अकादमी 1987 भोपाल में। सिंधी अकादमी 1983 भोपाल। पुरातत्व एवं अभिलेखाकार संग्रहालय 1956 में भोपाल में। अलाउद्दीन खां संगीत अकादमी ये भी आप देखेंगे 1979 में भोपाल।
एक कुछ आपके लोक नृत्य हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। लहंगिनी नृत्य एक कंजर और बंजारों द्वारा किया जाता है। गोंचो नृत्य गोंड जनजाति, चतकोरा नृत्य कोरकू जनजाति द्वारा, भगोरिया भील जनजाति द्वारा, मटकी नृत्य मालवा का नृत्य है, राई नृत्य बुंदेलखंड और अन्य क्षेत्रों में। बुंदेलखंड में आप देखेंगे काफी चर्चित रहती है राई। आपके यहाँ कोई भी त्यौहार होता है तो राई जरूर बुलाई जाती है। परधोनी नृत्य बारात आगमन पर आदिवासियों में बारात स्वागत हेतु। रीना नृत्य बैगा और गोंड जनजाति की स्त्रियों द्वारा दीपावली के अवसर पर किया जाता है। बलमा नृत्य बेगा जनजातियों द्वारा किया जाता है। बार नृत्य कंवर आदिवासियों द्वारा। कानरा नृत्य धोबी जाति द्वारा मध्य भारत और बुंदेलखंड में। बर्दी नृत्य एक गवाल जनजाति द्वारा। बधाई नृत्य बुंदेलखंड। ढिमराई नृत्य बुंदेलखंड। सेरा नृत्य बुंदेलखंड। लोक नाट्य भी है, लोक कला चित्र भी है, इन्हें भी देख लीजिए। माच मालवा का नाट्य नृत्य है। काठी निवाड़ का नाट्य, नौटंकी बुंदेलखंड में। कर्मा बैगन जनजाति का। राईस्वांग बुंदेलखंड। पड़वानी छत्तीसगढ़ की सीमा के पास जो भी जिले हैं इनमें। गनगौर निवाड़ के क्षेत्र में। कांचली भरना ये निवाड़ लोक कला, लोक चित्रकला है। मामूलिया बुंदेलखंड की में आप देखेंगे। जिरौती निवाड़ में। ये आपके जलप्रपात हैं, इनसे भी आप देखेंगे कि एक ना दो क्वेश्चन आते रहते हैं। डचेस जल फॉल या जलप्रपात पचमढ़ी में। चचाई जलप्रपात भीड़ नदी पर। चुलिया जलप्रपात चंबल नदी पर मंदसौर में। राहतगढ़ जलप्रपात चंबल नदी पर सागर में। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी जबलपुर। दुग्धधारा जलप्रपात नर्मदा नदी अनूपपुर। मंदार जलप्रपात नर्मदा नदी पर। भालकुंड जलप्रपात बीना नदी सागर में। छड़ी दोह जलप्रपात ये चंबल नदी पर इंदौर में। कपिलधारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर अनूपपुर में। सहस्त्रधारा जलप्रपात ये नर्मदा नदी महेश्वर में। पूर्वा जलप्रपात टोंस नदी पर। पाताल पानी जलप्रपात चंबल नदी इंदौर में देखने को मिलेगा। अप्सरा जलप्रपात पचमढ़ी में। रजत जलप्रपात पचमढ़ी में। इन्हें याद रखिए, कई बार आ जाता है इनसे डायरेक्ट। केवटी जलप्रपात महान नदी पर रीवा में देखने। दर्दी जलप्रपात नर्मदा नदी। बहुटी जलप्रपात रीवा। पांडव जलप्रपात पन्ना के पास। ये नदियों को भी देख लीजिए एक बार, ठीक है। नर्मदा नदी आप सभी जानते हैं कि अमरकंटक अनूपपुर से निकलती है और खंबात की खाड़ी गुजरात के पास गिर जाती है, मिल जाती है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो मान, सक्कर, शेर, तवा, बरना, हिरण, बनास, तिंदौली, कनार, चंदकेसर, बंजर, कुंदी, दूधी। इसके अलावा भी आप देखेंगे छोटी नदी कई देखने को मिलेगी। लगभग 41-42 नदियां आपको इसकी सहायक नदियां देखने को मिलेगी। ताप्ती की बात करें तो बैतूल की मुल्ताई पहाड़ियों से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। इसकी सहायक नदियों में प्रमुख आप देखेंगे पूर्णा, गिरना, बादुर देखने को मिलेगी। सोन नदी की बात करें तो अमरकंटक से निकलती है और इसमें आप देखेंगे गंगा नदी में मिल जाती है। इसकी सहायक नदी की बात करें जोहिला।
चंबल बात करें तो महू इंदौर से निकलती है और यमुना में मिल जाती है। छिपरा, काली सिंध और पार्वती। देखिए ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है कि चंबल नदी कहाँ से निकलती है। देखिए नदियों के बारे में ये पॉइंट हमेशा याद रखा करिए, जहां से निकलती है और कहाँ मिलती है, ठीक है, और इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं, बस इन्हीं से क्वेश्चन आपका पूछेगा। तो आपकी चंबल की छिपरा, काली सिंध और पार्वती हो गया। बेतवा की बात करें तो कुमरा गांव रायसेन से निकलती है और यमुना में मिल जाती है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो बीना, धसान, सिंध हो गया। वैनगंगा की बात करें तो पारस बाड़ा पठार सिवनी से निकलती है, वर्धा नदी में मिलती है। बाघ और कानन इसकी सहायक नदी है। धसान की बात करें तो सागर जिले से निकलती है, बेतवा नदी में मिलती है। उर और केथान इसकी सहायक नदियां हैं। छिपरा की बात करें तो काकरी वर्डी इंदौर से निकलती है और चंबल नदी में मिलती है। खान इसकी सहायक नदी है। माही ये धार जिले से निकलती है, खंबात की खाड़ी में गिरती है। उजास इसकी सहायक नदी है। काली सिंध की बात करें तो बगली गांव देवास से निकलती है, चंबल नदी में मिलती है। सिंध की बात करें तो सिरोंज गुना से निकलती है, चंबल नदी में मिलती है। कैन की बात करें तो विंध्याचल पर्वत से निकलती है, यमुना में मिलती है। और परवा और सनाल इसकी सहायक नदी है। पार्वती की बात करें तो सीहोर जिले से निकलती है, चंबल नदी में मिलती है। कुंवारी की बात करें तो शिवपुरी पठार से निकलती है, सिंध नदी में मिलती है। कुनो की बात करें तो शिवपुरी पठार से निकलती है और चंबल नदी में मिलती है। टोंस तमसा की बात करें तो कैमूर पहाड़ी सतना से निकलती है और गंगा नदी में मिलती है। तवा की बात करें पचमढ़ी से निकलती है, नर्मदा में मिलती है। इसकी सहायक नदियां देख सकते हैं, देनवा, मालिनी, कालीभीत और सुख तवा इसकी सहायक नदियां हैं। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। नदियों के किनारे बसे शहर, जैसे आप देखिए चंबल नदी तो महू, सीहोर, रतलाम, मुरैना, ये आपके चंबल नदी। और वहीं नर्मदा के किनारे बसे अगर हम नगरों की बात करें तो झाबुआ हो गया, मंडलेश्वर, बड़वानी, मंडला, निमाड़, नरसिंहपुर, जबलपुर, महेश्वर, पुनासा, नेमावर, होशंगाबाद, अमरकंटक, हंडिया। और पार्वती की बात करें शाजापुर, अष्टा, राजगढ़। देव बेतवा की बात करें सांची, विदिशा, गुना, ओरछा, भोजपुर। और ताप्ती की बात करें बुरहानपुर और मुल्ताई, ये आपको नगर देखने को मिलेंगे जो ताप्ती नदी के पास। और सिंध की बात करें तो आप जानते हैं शिवपुरी दतिया देखने को मिलेगा, बैनगंगा बालाघाट, कालीगंगा काली सिंध की नदी के किनारे, देवास, सोनकच्छ, बगली, छिपरा, उज्जैन, माही, धार और खुजी और ताबा, पचमढ़ी, बिछिया, रीवा। और याद रखिए क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, रीवा किस नदी के किनारे है, यहाँ से कौन नदी जाती है, बिछिया, मंदसौर, सिवना, खान, इंदौर। और राष्ट्रीय उद्यान को भी देख लीजिए, इनसे भी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। देखिए जिला कौन कौन से जिले में है ये याद रखना है, कब इसकी स्थापना हुई है और पहला प्रोजेक्ट टाइगर में कब शामिल हुआ है ये भी। कान्हा किसली आप सभी जानते हैं कि मंडला बालाघाट में है। कान्हा किसली मंडला बालाघाट 1955 में इसकी स्थापना हुई, पहला प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ था। सतपुड़ा बात करें तो ये होशंगाबाद में 1983 की बात है, ये प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। पन्ना की बात करें, पन्ना छतरपुर में देखने को मिलेगा।
1981 में इसकी स्थापना हुई, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। अब देखिए पन्ना आपसे पूछेगा तो आपको लगेगा पन्ना जिले में होगा, लेकिन याद रखिए पन्ना में भी इसका कुछ हिस्सा पड़ता है और छतरपुर में भी। संजय गांधी की बात करें तो सीधी 1981 में इसकी स्थापना हुई, ये भी प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। बांधवगढ़ उमरिया कटनी 1968 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। माधव ये शिवपुरी में देखने को मिलेगा, 1958 में इसकी स्थापना हुई थी। जॉर्ज कौस्तल भवन यहीं देखने को मिलेगा। पेंच सिवनी छिंदवाड़ा 1975 में प्रोजेक्ट टाइगर में ये भी शामिल आपका है। ये भी जीवाश्म ये डिंडोरी 1968 में सबसे छोटा उद्यान है और भारत के 4 जीवाश्म उद्यानों में से एक है। वन विहार भोपाल 1979 में, इसे आधुनिक चिड़ियाघर के रूप में भी मान्यता प्राप्त है और एकमात्र उद्यान है जो शहर के बीचों बीच में देखने को मिलेगा भोपाल में। ओंकारेश्वर एक खंडवा में 2004 में इसकी स्थापना हुई थी, इंदिरा सागर जलाशय से घिरा हुआ है। डायनासोर जीवाश्म ये धार में 2013 में पहला डायनासोर जीवाश्म उद्यान है, ये भी आप लोग याद रखिए। अब देखिए आपके जिलों से भी क्वेश्चन आ जाता है कि यहाँ क्या है यहाँ क्या है, तो जिलों को भी देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं श्योपुर। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है, चंबल संभाग में शामिल है। 1958 में इसे मुरैना जिले से अलग करके श्योपुर को बनाया गया था। श्योपुर में 5 तहसीलें हैं, तहसीलें बढ़ती घटती रहती हैं, इस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। जब आप लोग इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो उस समय जरूर अपने जिले के बारे में संपूर्ण जानकारी याद रखना है। यह जिला काष्ठ कला के लिए जाना जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे कुपोषित जिला भी है आपका श्योपुर। और श्योपुर के पालनपुर कूनो वन्यजीव अभ्यारण्य में एशियाई सिंहों का संरक्षण किया जा रहा है। कराहल नामक स्थान आज भी डकैती की समस्या से ग्रसित है, ये भी श्योपुर में। श्योपुर में कूनो, सीप और चंबल नदी प्रभावित होती है। इसकी सीमा राजस्थान से लगती है श्योपुर की। इसका क्षेत्रफल बात करें तो 6606 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें तो आप देखेंगे 57.4 और लिंगानुपात 901 और कुछ क्षेत्र में ब्रज भाषा भी बोली जाती है। दूसरा है मुरैना। 11वीं शताब्दी में कछवाहा वंश की राजधानी रहा, चंबल नदी के किनारे है। इसका नाम मुरैना मोर की अधिकता यानी कि मोर अधिक होने के कारण इसका मुरैना है। काकण मठ नामक शिव मंदिर का निर्माण कछवाहा वंश के राजा कीर्ति राज ने करवाया था। आसा नदी तट पर कई गुफाएं, लिखी राज गुफा काफी प्रसिद्ध है यहाँ की और मनोहर भी। यहाँ संत नागाजी का मेला भी लगता है। इस जिले का प्रसिद्ध औद्योगिक विकास केंद्र बानमोर है और यहाँ चीनी मिल भी है जो कैलारस में है। सास बहू अभिलेख सोहानिया में स्थित देखने को मिलेगा, ये भी आपका मुरैना में। 64 युगनी मंदिर मितावली, ये भी आपका मुरैना में। देश का पहला शहीद मंदिर रामप्रसाद बिस्मिल की याद में बनवाया गया था, ये भी आपका मुरैना में। शहद उत्पादन में भारत का शीर्ष जिला है मुरैना। गोना बेगम का मकबरा नूराबाद, ये भी आपका यहीं देखने को मिलेगा मुरैना। देश भर में आप देखते हैं गजक के लिए प्रसिद्ध है मुरैना। सबसे अधिक सरसों का उत्पादन भी आप देखते हैं कि यहीं आपका होता है भिंड मुरैना में, यानी कि मुरैना। चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है जिसमें घड़ियाल और डॉल्फिन का संरक्षण किया जा रहा है, ये भी मुरैना। संभल बल के किला का निर्माण गुर्जर सरदार सबला द्वारा किया गया था। पहाड़गढ़ में प्रागैतिहासिक काल की आपको 86 गुफाएं देखने को मिलेगी।
ये सभी देखिए मुरैना के बारे में पॉइंट है। नूराबाद नगर जहांगीर कालीन नगर है। मुरैना का क्षेत्रफल आप देखेंगे 4989 वर्ग किलोमीटर है और इसका लिंगानुपात बात करें तो 840 देखने को मिलेगा, यानी कि लिंगानुपात इसका भी कम ही देखने को मिलेगा। दतिया की बात करें तो ग्वालियर संभाग में पड़ता है और दतिया का प्राचीन नाम दिलीप नगर था। और दतिया जिले में चार, देखिए तहसीलें बदलती रहती, फिर से बोल रहा हूँ। रतनगढ़ में माता मंदिर का मठ जिसे सिंध नदी के किनारे है और आप जानते हैं रतनगढ़ का माता का मंदिर काफी प्रसिद्ध है। दतिया जिले के प्रवेश द्वार पर लिखा है कि न्याय मुकुट का हीरा। यहाँ सिंध के अलावा पहुज नदी भी प्रभावित होती है। पीताम्बरा देवी के शहर के नाम से अब लोग दतिया को जानते हैं। यहाँ दो परियोजनाएं भी चल रही हैं, सिंध परियोजना और भांडेर परियोजना। दतिया का औद्योगिक विकास केंद्र बड़ेरा है और वीर सिंह बुंदेला का किला भी है दतिया में। भांडेर परियोजना में माता टीला बांध निर्मित किया गया और उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। बांध आप जानते हैं कि बेतवा नदी पर है, ठीक है। बालाजी सूर मंदिर भी आप देखेंगे उन्नाव, ये भी आपका दतिया में। दतिया में जैन मंदिर की आप देखते हैं सोनागिरी स्थित है, यहाँ 108 मंदिर देखने को मिलेंगे। सेवना में कहरगढ़ का प्रसिद्ध किला भी है। गुर्जरा में अशोक के ब्रह्मी लेख में शिलालेख मिला है, जिसमें आप देखते हैं कि अशोक का नाम अशोक मिलता है। भांडेर में प्रदेश का प्रथम गैस आधारित विद्युत गृह है। भांडेर ही आप जानते हैं सबसे बड़ा रामलीला मेला भी लगता है, यहाँ रामलीला भी होती है। पीताम्बरा पीठ शक्तिपीठ भी आपको देखने को मिलेगी, जिसकी स्थापना श्री स्वामी जी महाराज ने की थी, ये भी आपकी दतिया में ही। सतखंडा महल, राजगढ़ पैलेस, अवध बिहारी मंदिर, विजय राघव मंदिर, बिहारी जी मंदिर, बोटानिकल गार्डन, ये सभी आपको दतिया में। शहर के मध्य में किला जिसकी दीवारों पर बिहारी सतसई के दोहे भी अंकित हैं। प्रदेश की पहली नगर पालिका भी रही है और इसका क्षेत्रफल आप देखेंगे 2691 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। साक्षरता की बात करें तो 66.4 और लिंगानुपात 904। अशोकनगर की बात करें तो आप देखते हैं कि 2003 में गुना जिले को विभाजित कर अशोकनगर नया जिला बना था, गुना से अलग करके। और अशोकनगर में आप देखेंगे अधिकांश सीमाएं पार्वती नदी और बेतवा नदी निर्धारित करती हैं। चंदेरी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है जो अशोकनगर जिले में पड़ता है। मध्य प्रदेश की प्रथम खुली जेल मुंगावली, ये भी अशोकनगर में है। यहाँ चंदेरी नगर साड़ी के साथ साथ मखमल उद्योग के लिए भी काफी प्रसिद्ध है। अशोकनगर में शैव संप्रदाय का चंदेल मठ भी देखने को मिलेगा। चंदेरी साड़ी को पेटेंट कराने वाला मध्य प्रदेश देश का प्रथम राज्य है, ठीक है, इसलिए आप जाइए कभी घुमाइए। ईसागढ़ में आनंदपुर धार्मिक स्थल और इसकी स्थापना महाराज परमहंसी दयाल जी ने 1939 में की थी। चंदेरी के किले का निर्माण प्रतिहार नरेश कीर्ति पाल ने 11वीं शताब्दी में किया था। चंदेरी के किले जोहर कुंड में आप देखिए कि जोहर कुंड हो गया, हवा महल हो गया, नौखंडा महल, खूनी दरवाजा यहाँ देखने को मिलेगा। अशोकनगर सिंध और बेतवा नदी के मध्य में देखने को मिलेगा, बुंदेलखंड पठार में।
और तिकाल चौबीसी जैन मंदिर के लिए पूरे भारत में ये जाना जाता है अशोकनगर। करीला माता मंदिर, सीता माता मंदिर लव और कुश की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है। यहाँ 2 वर्ष बाद मेला लगता है। कदवाया गांव में प्राचीन शिव मंदिर, गढ़ी और विजासन माता मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। ये भी आपका अशोकनगर में पड़ता है। अशोकनगर का लिंगानुपात बात करें तो 904, साक्षरता 66.4। अशोकनगर का क्षेत्रफल आप देखेंगे 4607 673.9 वर्ग किलोमीटर देखने को मिले। छतरपुर जिला प्राचीन काल में आप जानते हैं कि जिजाक भुक्ति के नाम से आप लोग जानते थे इसे। और आप जानते हैं कि बुंदेल राजा छत्रसाल ने 15वीं शताब्दी में यहाँ स्वतंत्र बुंदेला राज्य की स्थापना की थी और राजा छत्रसाल के नाम पर ही आप देखेंगे इसका नाम छतरपुर पड़ा हुआ है। चंद्रवर्मन वंश के चंदेल वंश के संस्थापक थे और यहाँ खजुराहो की स्थापना भी हुई। खजुराहो जो आपके मंदिर के लिए प्रसिद्ध है ये भी आपका छतरपुर में ही पड़ता है। चंदेल वंश ने खजुराहो में कई मंदिरों का निर्माण भी कराया है। उसमें आप देखेंगे अपनी राजधानी महोबा स्थानांतरित भी की थी चंदेल शासकों ने। खजुराहो को आप देखेंगे 1986 में यूनेस्को ने विश्व विरासत शहरों की सूची में भी शामिल किया था स्थलों में। घड़ियाल और मगरमच्छ के लिए कैन घड़ियाल संरक्षण अभियान भी यहाँ अभ्यारण्य भी बनाया गया। छतरपुर जिले में 2 सिंचाई परियोजनाएं भी, एक उर्मिल एक कैन. छतरपुर में आप जानते हैं कि प्रतिवर्ष आपका जलविहार का मेला भी लगता है, यहाँ धुबेला उर्स भी लगता है। छतरपुर जिले में एक पुरातत्व संग्रहालय भी है। खजुराहो में आप देखेंगे कंदरिया महादेव मंदिर निर्माण इसका यशोवर्मन ने कराया था। 64 योगिनी मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, ये सभी आपके खजुराहो में देखने को मिलेगा। खजुराहो शास्त्रीय नृत्य समारोह यहाँ आप जानते हैं कि हर वर्ष आयोजित होता है और 1976 से ये प्रतिवर्ष आयोजित किया जा रहा है। छतरपुर में आप देखेंगे कि संभाग सागर संभाग में आता है और इसका अगर हम लोग लिंगानुपात की बात करें तो 883 है। इसकी सीमा 2 नदियां धसान और पश्चिम में सोना नदी से बनती हैं। यहाँ आप देखेंगे खनिजों में बात करें तो पायरोसाइट डायस्पोर मिलता है और अंगूर नामक स्थान में हीरे के भंडार का भी पता चला है। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो 8687 वर्ग किलोमीटर। छतरपुर की साक्षरता दर की बात करें तो 61.4 देखने को मिलेगा। शिवपुरी क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा जिला है और नरवर महाभारत कालीन नगर है, जहां राजा नल और रानी दमयंती की प्रेम गाथा, राजा नल ने यहां नरवर के किले का निर्माण भी करवाया था। माधव राष्ट्रीय उद्यान भी आपको शिवपुरी में देखने को मिलेगा। वन विद्यालय भी यहीं आपको देखने को मिलेगा शिवपुरी में और कत्था कारखाना भी आपको देखने को मिलेगा शिवपुरी में और ग्वालियर संभाग में आता है। प्रदेश का प्रथम सौर चलित टेलीफोन एक्सचेंज अमोल पाटा, ये भी आपका शिवपुरी में। न्यूनतम तापमान यहीं शिवपुरी में दर्ज किया गया है। मध्य प्रदेश की प्रथम पर्यटन नगरी भी है। तत्या टोपे को यहीं फांसी दी गई थी। तत्या टोपे स्मारक भी आपको शिवपुरी में देखने को मिलेगा। संख्या राजे सिंधिया की छतरियां भी आपको यहाँ देखने को मिलेगी। माधव राष्ट्रीय उद्यान में राष्ट्रीय राजमार्ग 3 जाता है और इसी में आप देखेंगे कि जॉर्ज कौशल भवन भी है। इसी उद्यान में संख्या सागर झील भी आपको देखने को मिलेगा। सोन चिड़िया के लिए वन्यजीव अभ्यारण्य स्थापित किया गया। करेरा, साथ ही करेरा आप जानते हैं ITBP की छावनी भी आपको देखने को मिलेगी।
शिवपुरी के क्षेत्रफल की बात करें 10,278 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता की बात करें 62.5% और लिंगानुपात 877। देखिए टीकमगढ़ की बात करूं, टीकमगढ़ से अलग करके आपका निवाड़ी 52वां जिला बना हुआ है। पृथ्वीपुर, निवाड़ी और ओरछा कहाँ आते हैं? निवाड़ी जिले में, ठीक है। टीकमगढ़ संभाग आपका सागर में आता है और निवाड़ी देखिए आपका संभाग सागर में आता है, टीकमगढ़ भी। और इस क्षेत्रफल पीतल उद्योग के लिए काफी प्रसिद्ध है टीकमगढ़। बेतवा और जमानी दो यहाँ की प्रसिद्ध नदियां भी है और दो तालाब काफी प्रसिद्ध है, महेंद्र सागर और बरुआ सागर। इन तालाबों का निर्माण आप देखेंगे चंदेल काल में योजना अनुसार। और आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा तालाब आपको देखने को मिलेंगे पहाड़ियाँ, सबसे अधिक तालाब यहीं पाए जाते हैं। टीकमगढ़ को बुंदेलों की सौर भूमि भी कहते हैं। सौर सात दो जैन मंदिर भी प्रसिद्ध हैं, तालाब पायोराजी। मध्य प्रदेश अयोध्या ओरछा आप जानते हैं, पहले ओरछा अयोध्या कहा जाता है ओरछा को, लेकिन अब निवाड़ी में पड़ता है। टीकमगढ़ औद्योगिक अगर विकास केंद्र की बात करें तो प्रतापपुरा देखने को मिलेगा। पृथ्वीपुर के समीप आपको अच्छू माता भी देखने को मिलेगी, जिन्हें अच्छू माता भी कह देते हैं। भारत की प्रथम नदी तालाब जोड़ने की परियोजना टीकमगढ़ से शुरू हुई थी। कुंडेश्वर का प्रसिद्ध शिव मंदिर भी आपको टीकमगढ़ में। ओरछा बेतवा नदी के किनारे बसा एक प्रमुख नहर है और यहाँ चतुर्भुज मंदिर हो गया, ओरछा का किला, राम मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर, जहांगीर महल और हरदौल की मनौती सबसे ज़्यादा आप देखेंगे ओरछा में ही मांगी जाती है। और आसपास आप देखेंगे कि जब भी शादी होती है किसी की, लड़की या लड़की, तो वो अपना देखेंगे कार्ड डाल लें यहाँ जाते हैं देने के लिए। ओरछा में बाबा हरदौल का चबूतरा भी है। ओरछा में सावन भादों खंबा मेला भी है, खंबा भी है मनौती मांगने के लिए। ओरछा में मध्य प्रदेश शासन ने रामायण संग्रहालय सागर भी स्थापित किया है। जिला बुंदेलखंड पठार में पड़ता है। और साक्षरता दर 61.4, लिंग अनुपात 901, क्षेत्रफल में आप देखेंगे 5048 था, इससे आपका निवाड़ी बन गया है। निवाड़ी आप सभी जानते हैं क्षेत्रफल में वो, फिर जनसंख्या के मामले में वो अब सबसे छोटा जिला है। अब बात करें भिंड की, तो उत्तर प्रदेश की इससे सीमा लगी हुई है भिंड की और मध्य भारत के पठार में स्थित है। मृदा कटाव से पीड़ित जिला भी है। लिंगानुपात की बात करें तो सबसे कम 838 देखने को मिलेगा। सबसे कम वर्षा भी यहाँ गोहद में देखने को मिलेगी। भिंड जिले में सबसे कम अनुसूचित जनजाति भी निवास करती है। यहाँ दो प्रसिद्ध किले भी हैं, अटेर का किला और गोहद का किला। जनसंख्या की दृष्टि से प्रदेश की सबसे छोटी तहसील रौन है और गोहद क्षेत्र काली मूछ चावल के लिए प्रसिद्ध है। भिंड जिले में चंबल, सिंध, पहुंच और कुंवारी नदियां भी आपको देखने को मिलेंगी। रावतपुर सरकार प्रमुख धार्मिक स्थल है। मालनपुर भिंड जिले का औद्योगिक विकास केंद्र भी है। साथ में आप देखते हैं मध्य प्रदेश का दूसरा सूखा बंदरगाह भी है। साक्षरता की बात करें तो 62.5, क्षेत्रफल 4459 वर्ग किलोमीटर। अलीराजपुर का बात करें तो आप सभी जानते हैं कि जिला 2008 में बनाया गया था, झाबुआ जिले से अलग करके, तो ये आप लोगों को याद रखना होगा। और अलीराजपुर इंदौर संभाग में आता है। आदिवासी बहुल जिला है, भील जनजाति निवास करती है यहाँ। और इस जिले में आप देखें कि लखमनी से में उत्खनन के दौरान जैन धर्म से संबंधित मूर्तियां भी मिली है। 2011 की जनगणना के अनुसार पूरे देश में सबसे कम साक्षर साक्षरता वाला जिला है आपका अलीराजपुर, कितना? 36.1%। महुआ उत्पादन में प्रदेश में प्रथम स्थान है अलीराजपुर। यहाँ आप देखेंगे मान परियोजना, जोबाट परियोजना यहाँ चल रही है। प्रतिशत की दृष्टि से अनुसूचित जनजाति सबसे अधिक पाई जाती है अलीराजपुर में, प्रतिशत की दृष्टि से। कट्ठीबाड़ा मयूर अभ्यारण्य विश्व में पहला जनजातीय सामुदायिक रेडियो केंद्र चंद्रशेखर आजाद में नगर में। आम की नूरजहां प्रजाति विश्व प्रसिद्ध है, महंगी भी है। भावरा में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आजाद का जन्म हुआ था। 2007 में आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश शासन ने भावरा का नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद रख दिया था। अलीराजपुर ने भीलों का प्रसिद्ध नृत्य भगोरिया, यहाँ आप देखते हैं भगोरिया मेला भी लगता है। इसके लिंगानुपात की बात करें तो 1011 देखने को मिलेगा, क्षेत्रफल 3182 वर्ग किलोमीटर में। फिर आप देखेंगे सिंगरौली, आप सभी जानते हैं कि 2008 में सिंगरौली जिले को बनाया गया था सीधी से अलग करके। ये भी पूछ लेता है कि सिंगरौली किस जिले से अलग करके बना था, तो जो जिला जिससे अलग करके बना हो उसे भी याद रखें। मध्य प्रदेश की ऊर्जाधार राजधानी बैडन को कहा जाता है, सिंगरौली को ही। सिंगरौली में एनटीपीसी के ताप विद्युत केंद्र भी स्थापित है। सिंगरौली कोयला भंडार उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। सिंगरौली जिले में आप देखेंगे देवधर की पहाड़ियां सिंगरौली में ही, मरा की गुफाएं भी आप देखेंगे। सिंगरौली जिले का मुख्यालय बेडन में देखने को मिलेगा। पूरे देश में जाना जाता है ऊर्जा के लिए। साक्षरता आप देखेंगे 60% और लिंगानुपात 920। सिंगरौली की सीमा बात करें तो उत्तर प्रदेश, यूपी और छत्तीसगढ़ से देखने को मिलेगा। सिंगरौली के क्षेत्रफल की बात करें तो 5675 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। होशंगाबाद की बात करें तो आप जानते हैं कि नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है और इसकी स्थापना होशंग शाह ने करवाई थी, तो ये भी और याद रखिए नर्मदापुरम संभाग में आता है। अब इसका नाम भी नर्मदापुरम रखने की बात हुई है। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा संभाग भी नर्मदापुरम है। इसका मुख्यालय आप देखते हैं होशंगाबाद में है। 2008 में ये संभाग होशंगाबाद के नाम से जाना जाता था। और आप देखेंगे मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन इटारसी भी आपका होशंगाबाद में ही पड़ता है। यहाँ जलप्रपात भी देखेंगे, अप्सरा जलप्रपात, रजत जलप्रपात, उच्चेश जलप्रपात। मध्य प्रदेश का सबसे अधिक संचित जिला भी है 87%। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा पुल भी है तवा नदी पर। होशंगाबाद में सतपुड़ा नेशनल पार्क भी जो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। होशंगाबाद में बोरी अभ्यारण्य भी देखने को मिलेगा। प्रति हेक्टर गेहूं उत्पादन में आप देखते हैं भारत में प्रथम स्थान है आपका होशंगाबाद। बोरी घाटी सागौन के वनों के लिए प्रसिद्ध है, ये भी आपका होशंगाबाद में। पचमढ़ी देश का प्रदेश का पहला बायो स्फीयर रिजर्व है। मध्य प्रदेश एकमात्र हिल स्टेशन है। पचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी भी आप लोग कहते हैं, ये भी होशंगाबाद में पड़ता है। पचमढ़ी में ही आप देखेंगे धूपगढ़ की चोटी है जो सबसे ऊंची चोटी है मध्य प्रदेश की, 1350 मीटर। पांडव गुफाएं भी आपको यहीं देखने को मिलेगा। आगर गांव में टंगस्टन खनिज वुल्फ्राम अयस्क प्राप्त हुआ है। इटारसी में आयुध डिपो भी आपको देखने को मिलेगा। होशंगाबाद जिले का प्रमुख कोयला क्षेत्र तवा क्षेत्र है। तिलक सिंदूर नामक एक दर्शनीय और धार्मिक स्थल भी यहाँ देखने को मिलेगा। भारत सरकार की सिक्योरिटी पेपर मिल ये भी आप देखेंगे होशंगाबाद में। सिविल न्यायालय ऑनलाइन करने वाला पहला जिला है आपका।
होशंगाबाद, प्रियदर्शनी इंदिरा पॉइंट पचमढ़ी में आपको क्षेत्रफल देखेंगे 6670 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 75.3%, लिंगानुपात आप देखेंगे 914। इंदौर की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि आर्थिक राजधानी भी कहते हैं। इंदौर की प्राचीन नाम इंदपुर, इंदौर, अहिल्या नगरी भी कहते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। प्रथम जैविक खाद इकाई भी आप देखेंगे इंदौर में। मानव मानसिक चिकित्सा संस्थान इंदौर में। अमीर खां समारोह यहीं आप देखेंगे। महात्मा गांधी मेमोरियल चिकित्सा महाविद्यालय 1948 में स्थापना हुई थी, ये भी इंदौर में। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का मुख्यालय भी, MPPSC का मुख्यालय भी आप देखेंगे इंदौर में। और आप देखते हैं MPPSC की कोचिंग भी यहाँ होती है। मध्य प्रदेश वित्त निगम भी आपको इंदौर में। प्रदेश में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी तहसील इंदौर देखने को मिलेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार इंदौर संभाग में सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि हुई थी, ये भी आप जानते। 1857 की क्रांति में इंदौर में मालवा में विद्रोह का मुख्य केंद्र था। शहादत खान ने यहाँ का विद्रोह का नेतृत्व भी किया था, ये भी नाम याद रखिए। गोमटगिरी जैन तीर्थ स्थान यहाँ है। महावीर स्वामी आदिनाथ पार्श्वनाथ की मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। राला मंडल मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। हिंगोट प्रथा भी यहाँ गौतमपुरा में मनाई जाती है, जिसमें अग्नि बाणों से युद्ध किया जाता है। मध्य प्रदेश का पहला सूखा बंदरगाह मगल्या, ये भी आप देखेंगे। महू ब्रिटिश काल में मिलिट्री हेडक्वार्टर ऑफ बायर था, वर्तमान में यहाँ देखेंगे आप लोग सैनिक छावनी आपको देखने को मिलेगी। महू में ही आप देखते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब का जन्म हुआ था। यहीं पर आप देखेंगे डॉक्टर भीमराव राष्ट्रीय सामाजिक शोध संस्थान भी देखने को मिलेगा। महू का नाम बदलकर आपने देखा है कि अभी हाल में ही अंबेडकर कर दिया है। और इंदौर में आप देखते हैं IIT और IIM दोनों देखने को मिलेंगे। और यहाँ आप देखेंगे राजबाड़ा हो, कांच मंदिर हो, जैन मंदिर, खजराना मंदिर, देव गुराड़िया, शीतला माता झरना, टिंचा झरना, पाताल पानी झरना, ये सभी आपको इंदौर में ही देखने को मिलेंगे। इंदौर मध्य प्रदेश में क्रिकेट संघ, मध्य प्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन के लिए घर है और शहर की एक अंतर्राष्ट्रीय cricket ground Holkar cricket stadium भी देखने को मिलेगा। राज्य में पहली बार cricket one day match Jawaharlal Nehru stadium Indore में देखने को मिला था आपको। इंदौर में खान नदी बहती है। खान नदी का प्राचीन नाम कान है और बदलते बदलते खान नदी हो गया। सहस्त्र पुलिस प्रशिक्षण केंद्र, पुलिस वायरलेस प्रशिक्षण केंद्र, ये भी आपको इंदौर में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स भी आपको इंदौर में, क्रिस्टल IT park भी आप इंदौर में देखेंगे। प्रथम बार आकाशवाणी का प्रसारण इंदौर में ही हुआ था, 22 मई 1955 की बात है। राज्य का पहला हिंदी दैनिक इंदौर से ही प्रकाशित हुआ था 1939 में नवजीवन। प्रदेश की एकमात्र खेल पत्रिका खेल हलचल ये आप देखेंगे इंदौर से ही प्रकाशित होती है। क्रिकेट का पहला क्लब पारसी क्रिकेट क्लब 1890 में यहीं स्थापित हुआ था। गेहूं शोध संस्थान भी आप देखेंगे आपको इंदौर में ही देखने को मिलेगा। प्रदेश में पहला डेंटल कॉलेज भी इंदौर में, शेयर मार्केट का मुख्यालय भी इंदौर में, मौसम वेधशाला में भी आप देखेंगे इंदौर में ही मिलेगी। इंदौर से आप देखेंगे चंबल नदी भी निकलती है जानापा पहाड़ी से, काकरीवाड़ी से, छपरा से। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो 3898 वर्ग किलोमीटर। साक्षरता की बात करें तो 80.9%। लिंगानुपात की बात करें 928 देखने को मिलेगी और मध्य प्रदेश का 931 है लिंगानुपात। अब देखिए खरगोन, आर्य और अनार्य सभ्यताओं का मिश्रण रहा है। यहाँ भूमि को निर्माण कहा जाने लगा और बाद में यह शब्द निवार और फिर निवाड़ में बदल गया। इसे पश्चिमी निवाड़ भी कहते हैं आप लोग खरगोन को, पश्चिमी निवाड़। खरगोन में आप सबसे अधिक देखेंगे मूंगफली का उत्पादन भी होता है। देश का पहला मोबाइल बैंक खरगोन जिले में कार्यरत है, लक्ष्मी वाहिनी मोबाइल बैंक। बाजीराव पेशवा की समाधि खरगोन के रावणखेड़ी में देखने को मिलेगी। ऊन नामक स्थान पर परमार कालीन शिव मंदिर भी देखने को मिलेगा। जैन मंदिर पावागिरी भी यहीं आपको देखने को मिलेगा। खरगोन इंदौर संभाग में आता है। खरगोन कपास उत्पादक जिला भी है। यहाँ आप देखेंगे संत सिंगाजी का मेला भी लगता है खरगोन में। बड़वा में आप देखेंगे CISF का प्रशिक्षण केंद्र भी देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक हाइड्रल जलपंप खरगोन जिले में ही देखने को मिलेंगे। कपास अनुसंधान केंद्र भी आप लोग खरगोन में देखेंगे। देजल देवड़ा से में कुंदा नदी पर मिट्टी का बांध बना हुआ है, जिसकी क्षमता आप देखेंगे 8000 हेक्टेयर देखने को मिलेगी। मंडलेश्वर महेश्वर से आप देखेंगे 800 किलोमीटर, माफ करिए 8 किलोमीटर दूर यह शहर नर्मदा किनारे पर बसा हुआ है। नर्मदा पर जल विद्युत परियोजना बाबांध का निर्माण हुआ है। यहाँ से समीप ही चोली नामक स्थान पर आप देखेंगे अत्यंत प्राचीन शिव मंदिर भी देखने को मिलेगा। बहुत ही भव्य शिवलिंग स्थित है यहाँ, आप लोग जा सकते हैं। महेश्वर नर्मदा नदी किनारे बसा एक धार्मिक स्थान है। महेश्वर हेयर वंश के राजा सहस्त्रार्जुन की राजधानी भी है और ऐसा भी माना जाता है कि लंका के जो रावण थे नरेश, उन्हें हराया था इन्होंने। 18वीं सदी में रानी अहिल्याबाई ने महेश्वर को अपनी राजधानी भी बनाया। महेश्वर में नर्मदा नदी पर जल विद्युत परियोजना स्थापित की जा रही है। नन्हेश्वर खरगोन से आप देखेंगे 20 किलोमीटर यह स्थान प्राचीन शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। खरगोन से सिरवेल महादेव जाते समय यह स्थान रास्ते में पड़ता है। उबड़ी यह स्थान खरगोन जिले में पानी और बिजली बचाने में प्रथम स्थान है। नवग्रह मंदिर और सूर्यनारायण मंदिर भी खरगोन में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देखेंगे हर वर्ष नवग्रह मेला भी आयोजित होता है। यहाँ जनसंख्या घनत्व प्रदेश में लगभग आप देखेंगे 3 क्रम में है। क्षेत्रफल आप देखेंगे 8029 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 62.4, लिंग अनुपात 965। मंडला आप जानते हैं कि भारत के मध्य प्रदेश राज्य में सतपुड़ा पहाड़ियों में स्थित है एक जिला। मंडला जिले में आप जानते हैं जनजातियां भी अधिक हैं, जैसे बैगा, गोंड, उमरिया, माफ करिए अगरिया, ये सभी आपकी मंडला में ही। पुराने समय में आप देखते हैं गोंड वंश की राजधानी भी रहा है मंडला। मंडला में आप देखेंगे जंगल में चीता के आखेट के लिए प्रसिद्ध है। मोती महल, मंडला का किला, बघेलियन महल, ये सभी मंडला जिले में पड़ते हैं। मंडला में दुर्ग का निर्माण राजा नरेश साय ने करवाया था। मंडला जबलपुर संभाग में पड़ता है और मंडला को बरगी परियोजना, थावर परियोजना, नर्मदा घाटी परियोजना से लाभ मिलता है इस जिले को। ठीक है, मंडला रामनगर में नर्मदा और बंजर नदी के संगम स्थल पर राजा हृदय देव साय द्वारा निर्मित किला भी बना हुआ है। रामगढ़ मंडला में रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, माफ करिए रानी अवंतीबाई, इन्हें रानी लक्ष्मीबाई भी उपनाम कहा जाता है। और मंडला में ही आप देखेंगे उनकी अंगरक्षिका थी गिरधारी बाई।
गिरधारी बाई और रानी अवंती बाई, इनकी समाधि आपको मंडला में ही देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा और पुराना नेशनल पार्क कान्हा किसली, ये प्रोजेक्ट टाइगर में आप देखते हैं 1973 में शामिल किया गया था। कान्हा में होलो घाटी और बंजर घाटी दर्शनीय स्थल हैं। मंडला में नर्मदा और बंजर नदियां प्रभावित होती हैं। बैगा चक यहीं पर आपको देखने को मिलेगा। मंडला में फूड पार्क स्थापित किया गया। मंडला जिला औद्योगिक केंद्र मनेरी है, इसका लिंग अनुपात 1008 है, ठीक है। यानी कि मंडला में कैन अभ्यारण्य भी देखने को मिलेगा। इसका क्षेत्रफल 5800 वर्ग किलोमीटर और साक्षरता दर 66.9 और लिंग अनुपात 1008। और रायसेन भोपाल संभाग में पड़ता है और सांची यूनेस्को की विश्व धरोहर में आप देखते हैं 1989 में शामिल किया गया था, ये आपका रायसेन में ही पड़ता है। भीमबेटका महाभारत कालीन स्थान जो उबदुल्लागंज रायसेन में स्थित है, विश्व धरोहर में आप जानते हैं कि 2003 में से शामिल किया गया था। रातापानी अभ्यारण्य प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित एकमात्र अभ्यारण्य है। मध्य भारत का सोमनाथ भोजपुर शिवलिंग रायसेन में ही देखने को मिलेगा। बनगवा में प्रागैतिहासिक शैलचित्र, यहाँ फरीदुल्लाह की दरगाह भी, मगेंद्रनाथ की गुफाएं भी आपको देखने को मिलेगी रायसेन में। कुमरागाह रायसेन में आप जानते हैं बेतवा नदी का उद्गम स्थल भी है। देश का पहला शिव संग्रहालय भोजपुर में स्थापित है। मंडीदीप रायसेन जिले में औद्योगिक नगर है। पर्यटन विभाग द्वारा भोजपुर उत्सव का आयोजन भी किया जाता है। अशोक द्वारा सांची के स्तूप का निर्माण भी यहीं करवाया गया था रायसेन में। रातापानी के अलावा यहाँ सिंधारी अभ्यारण्य भी देखने को मिलेगा। यहाँ 3 सिंचाई परियोजना जिसमें बारना, सम्राट अशोक सागर जिसे आप लोग हलाली कहते हैं, नर्मदा घाटी। सम्राट अशोक सागर परियोजना का पूर्व नाम हलाली परियोजना था, जो परियोजना रायसेन और विदिशा जिले की संयुक्त परियोजना है। मंडीदीप में देश का पहला ऑप्टिकल फाइबर कारखाना भी ये भी रायसेन में ही पड़ता है। यहाँ पर आप देखेंगे बादल महल, राजा मोहित महल, इत महल देखने को मिलेंगे। रायसेन किले का को आप देखेंगे 1542-43 में शेरशाह सूरी ने राजा पूरनमल से जीत छीन लिया था। पर्यटन स्थल की बात करें, सांची स्तूप, अशोक स्तंभ, बौद्ध विहार, ग्रेट बाउल, गुप्त महल, गुप्ता मंदिर, संग्रहालय, भोजपुर भोजेश्वर मंदिर, भीमबेटका, रायसेन किला, दरगाह शरीफ, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। रायसेन के सांची में आप देखेंगे बौद्ध यूनिवर्सिटी स्थापित की गई। भोपाल की अगर हम बात करें तो राजा भोज द्वारा बसाया गया था भोजपाल, इसे ही भोपाल कह देते हैं आज। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल बना और आप जानते हैं 1972 में इसे जिले का दर्जा मिला था। पहले आप जानते हैं कि सीहोर की एक तहसील हुआ करती थी आपकी सीहोर जिले की भोपाल। भोपाल आप देखिए 2011 की जनगणना का सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व देखेंगे 855 वर्ग किलोमीटर, 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं। मध्य प्रदेश का मंत्रालय, वल्लभ भवन, विधानसभा इंदिरा गांधी मेंटो हॉल में आप तो लगता है भोपाल में। और प्रदेश का पहला मॉडल ब्लैक बैंक ब्लड बैंक भोपाल के हमदिया चिकित्सालय में। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में। भोपाल झील की नगरी भी कहते हैं आप लोग। प्रतिशत की दृष्टि से सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या वाला भोपाल है। सबसे अधिक यूनिवर्सिटी भी आप देखेंगे भोपाल में ही देखने को मिलेगी। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान IIFM देश और एशिया का पहला संस्थान है, ये भी भोपाल में। नरोहाना प्रशासनिक अकादमी साहेबपुरा भोपाल में। भारतीय होटल प्रबंधन संस्थान भोपाल में। कृषि एवं प्रशिक्षण प्रयोगशाला हबीब नबीब बाग भोपाल। देश का पहला आपदा प्रबंधन भोपाल में। उन्नत सांड प्रजनन केंद्र भदभदा भोपाल में। एम्स भी भोपाल में आपको देखने को मिलेगा। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में, जिसे आप जानते हैं 1985 में स्थापना की गई थी इसकी। भारत भवन रविंद्र भवन भोपाल में ही देखने को मिलेगा। पंडित कुंजीलाल राष्ट्रीय दुबे राष्ट्रीय विधि और विधायी प्रशिक्षण संस्थान भोपाल में। क्षेत्रीय विकास विज्ञान केंद्र, technical research training teachers training institute, police यातायात प्रशिक्षण केंद्र, पुलिस श्वान प्रशिक्षण केंद्र, ये सभी भोपाल में। जेल अनुसंधान एवं प्रशिक्षण शाला ये भोपाल में। High security animal disease laboratory Hatai Kheda Bhopal में ही। Sport authority of India SAI का केंद्र भी आप देखेंगे गोरागांव भोपाल में। संग्रहालय दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय, प्राकृतिक भवन विज्ञान संग्रहालय, बिरला म्यूजियम, राज्य संग्रहालय, दूरसंचार संग्रहालय, जनजातीय कला संग्रहालय, ये सभी भी आपको भोपाल में। हसन सिद्दीकी का मकबरा भी भोपाल में। वन विहार नेशनल पार्क भी भोपाल में। प्रदेश का पहला सर्प उद्यान भी भोपाल में। ताजुल मस्जिद और एक ढाई सीढ़ी मस्जिद भी भोपाल में। भेल की स्थापना ब्रिटेन की सहायता से भोपाल में ही की गई थी। रेलवे कोच फैक्ट्री निशातपुरा ये भी भोपाल में पड़ता है। सौर स्मारक बनाया गया जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया था। 1960 में आप देखेंगे CID मुख्यालय और अनुसंधान इकाई भी स्थापित की गई थी। प्रदेश में आप देखते हैं सबसे अधिक समाचार पत्र भोपाल से ही निकलते हैं। मध्य प्रदेश में संस्कृत अकादमी की स्थापना भोपाल में 1985 में हुई थी। हिंदी ग्रंथ अकादमी की भी स्थापना 1969 में भोपाल में ही। राज्य का पहला शैलचित जैविक खाद्य संयंत्र भोपाल में। राज्य में अंत्योदय योजना की शुरुआत भोपाल की ईंटखेड़ी गांव में हुई थी। और मध्य प्रदेश का दूसरा आकाशवाणी केंद्र पहला इंदौर में, तो ये आपका 1956 में भोपाल में स्थापित हुआ था। राष्ट्रीय विधि संस्थान भोपाल में ही देखने को मिलेगा। अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी यूनिवर्सिटी भोपाल में। राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी 1994 में स्थापित हुई थी, ये भी भोपाल में। इस्लामनगर अफगान शासक दोस्त मोहम्मद द्वारा बसाया गया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र ने अपना दूसरा मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी स्थापित की है। भोपाल में कोलार क्षेत्र की सतगढ़ी नामक स्थान पर खेल गांव प्रस्तावित है। राजकीय मछली महासीर का संरक्षण भोपाल के कैरवा डैम में हो रहा है। क्षेत्रफल की बात करें तो 2772 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 80.4% और लिंग अनुपात 918 वर्ग 18 है। झाबुआ तो गुजरात सीमा से लगा हुआ जिला है। झाबुआ इंदौर संभाग में आता है। 16वीं शताब्दी में स्थापित यह जिला बहादुर सागर झील के किनारे बसा हुआ है। आप देखेंगे 86% जनजातियों का निवास है और 3 से 4% अनुसूचित जाति भी निवास करती है झाबुआ में।
और इस जिले में अधिकतर भील जनजाति है और इसकी उपजातियां निवास करती हैं। झाबुआ का प्रमुख औद्योगिक केंद्र मेघनगर है। आदिवासी शोध केंद्र भी आपको झाबुआ में देखने को मिलेगा। झाबुआ में ही आप कड़कनाथ प्रजाति का जो आप देखते हैं जीआई टैग मिला हुआ था मुर्गा भी आपको यहीं देखने को मिलेगा झाबुआ धार। रेल रिपेयर फैक्ट्री ये भी आप देखेंगे भोपाल झाबुआ में। भगोरिया हाट ये आपका झाबुआ में। रॉक फास्फेट खनिज ये प्रमुखता से पाया जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे मैग्नीज हो गया, सीसा, वेराइट, अभ्यधिया पत्थर, टेल्क, चूना पत्थर, कोल, डोलोमाइट ये भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ विश्व की पहली भीली भाषी की फिल्म का निर्माण भी हुआ जिसका नाम आप देखते हैं फैसला। देवाझिरी बरसाती झरने के लिए प्रसिद्ध है। देवाझिरी में आप देखें सोनार नदी किनारे भगवान से प्राचीन मंदिर भी देखने को मिलेगा, ये भी झाबुआ में। इस जिले में आप देखेंगे कि बहुत अधिक मात्रा में महुआ पैदा होता है। महुआ आप जानते हैं, वही पेटलाबाद शराब बनती है जैसे। पेटलाबाद आदिवासी खेल कूद विश्वविद्यालय स्थापित किया गया जो प्रथम प्रदेश का प्रथम आदिवासी खेल कूद विश्वविद्यालय है। क्षेत्रफल आप देखेंगे 6778 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 43.3%, लिंग अनुपात 990 देखने को मिलेगा। बड़वानी, तो बड़वानी इंदौर संभाग का जिला है और आप जानते हैं बड़वानी की स्थापना 1998 में 25 मई 1998 में की गई थी। यह जिला खरगोन से अलग होकर बनाया गया था, ठीक है। बड़वानी जिला मध्य प्रदेश के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। नर्मदा नदी इसकी उत्तरी सीमा बनाती है। जिले के दक्षिण में आप देखेंगे सतपुड़ा, उत्तर में विंध्याचल पर्वत श्रेणियां भी आप देखेंगे। बड़वानी नाम की उत्पत्ति बड़ के अधिक वन होने के कारण हुई, जिनसे शहर पुराने समय में घिरा हुआ था। बानी शब्द बगीचे के लिए प्रयोग किया जाता है, इसलिए शहर को बड़वानी नाम दिया गया। पर्यटन स्थल है 52 गजा जैन तीर्थ, विजासनी माता मंदिर, जम्बू गली गणेश मंदिर, श्री सावलिया मंदिर, विष्णु देवी मंदिर, कालका माता मंदिर, महालक्ष्मी मंदिर, संतोषी माता मंदिर, रामकृष्ण मंदिर, मोती माता मंदिर, शनि मंदिर, सत्यनारायण मंदिर, बंधन झरना, राजघाट, ग्वाल बेडग, ये आप देखेंगे नगलवाड़ी, ये सभी आपके देखने को मिलेंगे आपको बड़वानी में। स्वतंत्रता से पूर्व आप देखते हैं बड़वानी एक रियासत थी जिस पर आप देखते हैं राणा वंश का शासन था। बड़वानी जिले में प्रसिद्ध कपास मंडी भी आपको देखने को मिलेगी। बड़वानी में चावल धान अनुसंधान केंद्र की स्थापना भी की गई थी। बड़वानी विलास पैलेस राजा रणजीत सिंह ने अपने जो उनके बेटा मर चुके होंगे उनकी याद में बनवाया था। बड़वानी के जिले का सेंधव नगर कपास उत्पादन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। और बड़वानी में आप देखेंगे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भीमा नायक का जन्म भी हुआ था। भावरगढ़ में एक प्राचीन काल का किला भी है। आदिनाथ की 52 गज ऊंची मूर्ति भी आपको देखने को मिलेगी, 52 गजा। सेंधव परिवहन कर बैरियर के लिए प्रसिद्ध है आपका बड़वानी। ग्वालियर मध्य प्रदेश के प्राचीन नगरों में से एक है ग्वालियर। इसका मुख्यालय ग्वालियर में ही देखने को मिलेगा। यहाँ आप देखेंगे जिले का नाम इस जिले पर अवस्थित एक प्रसिद्ध किला राम के नाम के अपभ्रंश से नामकरण हुआ, जिसमें आप देखते हैं कि ये पहाड़ी पर आपको देखने को मिलेगा एक बड़ा अच्छा किला है यहाँ, कहते हैं इसी पर से रानी लक्ष्मीबाई कूदी थी।
शिखरयुक्त पहाड़ को गोपाल, गोपाचल, गोपगिरी, गोपत महर, गोपाद्री कहा जाता है। नाम अपभ्रंश होकर अब ग्वालियर शब्द पड़ गया। ग्वालिया एक महर्षि भी हुआ करते थे। 1196 में ग्वालियर पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने अधिकार भी किया था। ग्वालियर क्षेत्र में बलुआ पत्थर, मिट्टी, गेरू, कांच बनाने, बालू, कपड़ा, चमड़ा आदि भी उपलब्ध है। ग्वालियर सन 1948 से 1956 तक मध्य भारत की राजधानी भी रहा है कुछ समय के लिए, 6 महीने से ज़्यादा के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद इंदौर। ग्वालियर में गुर्जर प्रतिहार, तोमर, कछवाहा राजवंशों की राजधानी बना रहा है। इसके द्वारा छोड़े गए प्राचीन चिन्ह स्मारकों, किला और महलों के रूप में। ग्वालियर संगीत के शहर के रूप में भी जाना जाता है। तानसेन ग्वालियर की भेंट में पैदा हुए थे। तानसेन समारोह ग्वालियर में हर साल आयोजित होता है। सैयद उस्ताद अली अजमल अली खान भी ग्वालियर के शाही थे। तानसेन का मकबरा भी देखने को मिलेगा। ग्वालियर का किला ग्वालियर का शहर का प्रमुख स्मारक भी है। ये किला गोपांचल नामक पर्वत पर स्थित है। राजा सूरसेन द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। सूरज कुंड भी आपको देखने को मिलेगा यहीं, और सूरज कुंड भी इसे कहते हैं। ग्वालियर घराना हिंदुस्तानी संगीत की सबसे प्राचीन घराना रहा है। हद्दू खां के दादा उस्ताद नत्थन पीर बख्श को इस घराने का जन्मदाता माना जाता है। दिल्ली के राजा ने इनको अपने पास बुला लिया। इनके दो पुत्र कादिर बख्श और पीर बख्श हुए। कादिर बख्श को ग्वालियर महाराज दौलत राव ने अपने राज्य में नौकरी पर रख लिया। इस तरह से क्या होता है कि होता रहता था, संगीत घराने को अपने पास बुला लेते थे राजा इस तरह के कार्यक्रम करना आने के लिए। मुरार एक छावनी, सैनिक छावनी है। मुरार में एक आप देखेंगे सूर्य मंदिर भी कोणार्क सूर्य मंदिर के अनुरूप में बनवाया गया है। यह सरोद घर स्थापित किया गया है यहाँ ग्वालियर में उस्ताद हाफिज अली की याद में। संगीत सम्राट अशोक तानसेन का मकबरा भी है। ग्वालियर लक्ष्मीबाई की समाधि फूलबाग पर आपको देखने को मिलेगी अगर ग्वालियर में है। अगर आपको इस तरह के शहर में आप लोग रहते हैं उसके बारे में और भी पॉइंट आपको मालूम है तो आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा। ग्वालियर का किला का रतन जिब्राल्टर और फोर्ट भी कहते हैं आप लोग। इसकी स्थापना आप जानते हैं 5वीं शताब्दी में राजा सूरसेन ने करवाई थी। ग्वालियर में ही आप देखेंगे मोहम्मद गौस का मकबरा भी। महारानी लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय 1957 में स्थापित हुआ था, ये भी ग्वालियर में। और याद रखिए एशिया में प्रथम स्थान है। ग्वालियर में एनसीसी महिला प्रशिक्षण महाविद्यालय भी देखने को मिलेगा। घाटी गांव अभ्यारण्य भी आपको देखें जिसमें सोन चिड़िया का संरक्षण किया जा रहा है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा व्यापारिक मेला दिसंबर जनवरी में आप देखते हैं ग्वालियर में लगता है, ग्वालियर मेला ग्राउंड में। ग्वालियर में आप देखेंगे जय पलास पैलेस, दाता बंदी छोड़ गुरुद्वारा, गुजरी महल, सासमहू का मंदिर, तेली का मंदिर, मान मंदिर, मोती महल, ये भी ग्वालियर में ही। माधव संगीत विश्वविद्यालय, संगीत शंकर संगीत महाविद्यालय, राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय भी, ये भी इंदौर में। मध्य प्रदेश में सबसे पहला चिकित्सा महाविद्यालय यह खोला गया था 1946 में, गजरा राज्य चिकित्सा महाविद्यालय। कृषि विश्वविद्यालय जुलाई 2008 में ग्वालियर में स्थापित किया गया था, ये भी याद रखिए। ग्वालियर में आप देखें मैग्नीज हो गया, संगमरमर, गेहूं, लोहा, चीनी मिट्टी। ग्वालियर में दिया सलाई माचिस बनाने का कारखाना भी। ग्वालियर में मध्य प्रदेश राजस्व मुख्यालय भी है।
महालेखा का कार्यालय भी आपको ग्वालियर में। ग्वालियर में आकाशवाणी की स्थापना 1964 में की गई थी। मध्य प्रदेश में गैस का पहला आधारित विद्युत गृह ग्वालियर के निकट भांडेर में पड़ता है। उच्च न्यायालय की एक पीठ भी है, खंडपीठ भी आपकी ग्वालियर में। इंदौर, जबलपुर, रीवा के बाद चौथा विशेष आर्थिक क्षेत्र ग्वालियर भी है। पीतल के बर्तन बनाने के कारखाने भी ग्वालियर में। पंजीरी संयंत्र भी आपका ग्वालियर में। नगरीय अपशिष्ट से जैविक खाद बनाने का संयंत्र भी ग्वालियर में। तेली का मंदिर उत्तर भारत की एकमात्र द्रविड़ शैली से बना हुआ है, द्रविड़ शैली में बना हुआ है तेली का मंदिर ग्वालियर में। बिलोआ की गुफाएं ग्वालियर में शैली प्रतिमाओं के लिए प्रसिद्ध है। कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम भी आप देखेंगे दुधिया रोशनी के लिए, एक कैप्टन रूप सिंह आपका स्टेडियम ग्वालियर में। इसका क्षेत्रफल देख सकते हैं 4565 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 76.7%, लिंग अनुपात 864, कम ही है लिंग अनुपात। मंदसौर की बात करें अगर हम लोग तो मंदसौर जिला पुरातत्व तात्विक और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। शिवना नदी के किनारे स्थित भगवान पशुनाथ मंदिर के कारण प्रसिद्ध भी है। मंदसौर का प्राचीन नाम आप जानते हैं दसपुर, रावण से जुड़ा हुआ है। यहाँ आप देखें पशुपतिनाथ मंदिर हो गए, चंदवासा धर्म राजेश्वर मंदिर, वही पार्श्वनाथ जैन मंदिर, पिपल्या मंदिर, हिंगलाजगढ़ हिल फोर्ट, गांधी सागर श्री गोवर्धन नाथ मंदिर, यशोवर्मन का मंदसौर अभिलेख काफ़ी प्रसिद्ध है। अफीम उत्पादक पहला जिला है सबसे ज़्यादा, भारत का सबसे अधिक अफीम होता है मंदसौर में। मंदसौर जिला उज्जैन संभाग में आता है। स्लेट पेंसिल बनाने का कारखाना भी। इंद्रगढ़ पुरातत्व स्थल यहाँ भानपुर तहसील सुनेर ठप्पा को राजस्थान को दे दिया गया था। 1956 की बात है। गांधी सागर बांध चंबल नदी पर, यही गांधी सागर अभ्यारण्य भी। मंदसौर जिले की जलवायु और मिट्टी अंगूर की खेती काफ़ी प्रसिद्ध है। औद्योगिक इकाइयाँ Jivaji Rao sugar company limited, Daloda textile limited mills, MID India spinning mills, milk dairy, milk production इसके लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। भानपुरा के निकट गांधी सागर जल विद्युत संयंत्र स्थापित है, जिसका उद्घाटन, जिसकी क्षमता आप देखेंगे 115 मेगावाट। सिवना की घड़ी खड़ी मंदसौर को दो भागों में बांटती है। मंदसौर मालवा का सिंह द्वार भी कहलाता है, राजस्थान सीमांत पहरी भी कहते हैं इसे। रावण की पत्नी मंदोदरी की जन्मस्थली भी रहा, इस कारण आप देखते हैं रावण की पूजा भी होती है। मध्य प्रदेश में एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय मंदसौर में खनिज अभ्यक और लोहे के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। मंदसौर में आप देखेंगे सिवना चंबल के अलावा छोटी काली सिंध भी नदी यहाँ। क्षेत्रफल आप देखेंगे 5535 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता 71.8%, लिंग अनुपात 963 देखने को मिलेगा। शाजापुर के बारे में अगर हम बात करें तो शाजापुर जिले को आप जानते हैं उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है और शाजापुर को पहले खानडी खेड़ा के नाम से जानते थे। शाजापुर आप जानते हैं कि किला चिल्लर नदी के किनारे बसा हुआ है शाजापुर का। और आप सभी को मालूम होगा कि मालवा, अगरतला नहीं आगर मालवा, ये आपका शाजापुर से अलग ही करके 2013 में 51वां जिला बना था, ये जरूर आप लोग याद रखिए। और आप सभी को मालूम होगा कि कर्क रेखा पहले शाजापुर से होकर गुजरती थी, लेकिन अब आगर मालवा से जाती है, क्योंकि आगर मालवा अलग जिला बन चुका है। ठीक है, मुल्ला शमसुद्दीन का मकबरा भी आपको शाजापुर में देखने को मिलेगा। मक्सी शाजापुर का औद्योगिक विकास केंद्र भी आपको यहाँ डाबर का प्लांट भी लगा हुआ है। और यहाँ आप देखेंगे भयाना गांव से प्रसिद्ध बैंकार और लेखक बालकृष्ण नवीन का जन्म भी हुआ था। कहाँ? भयाना गांव। ये कहाँ पड़ता है? शाजापुर में। मुगल बादशाह जहांगीर ने इसे शाहजहांपुर के नाम पर शाहजहांपुर के नाम पर शाजापुर रहा। शाहजहां आप लोगों ने सुना होगा। शाजापुर किले का जीर्णोद्धार रानोजी सिंधिया ने करवाया था। काला पीपल में सोयाबीन का कारखाना भी आपको देखने को मिलेगा। सुजालपुर और काली पीपल प्रसिद्ध अनाज मंडी भी आपको शाजापुर में ही देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का सबसे कम वन क्षेत्र भी आपका जिला है शाजापुर। नमकीन एवं सोने के लिए भी प्रसिद्ध है। यहाँ पार्वती, चिल्लर, नेवज, लखुंदर, माफ करिए लंखुदर, चीलर आदि नदियां भी प्रभावित होती हैं। यहाँ पर्यटन स्थल की बात करें तो राजराजेश्वर माता मंदिर, करेनी माता मंदिर और माता बगुला मुखी, बैजनाथ महादेव मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर ये यहाँ आप देखने को मिलेगा। मोहन बड़ोदिया में मेला आयोजित होता है, ये भी आप देख सकते हैं। क्षेत्रफल इसका बात करें तो 3411 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। प्रदेश का कंजर्वेशन रिजर्व काले हिरन के लिए स्थापित किया गया है, ये भी आपका शाजापुर में ही देखने। देखिए आगर मालवा ये आपका शाजापुर से अलग करके बनाया गया था 2013 में, 15 अगस्त 2013 को, ठीक है, 51वां जिला। और 1904 में आगर ये जिला था और आगर जिला उज्जैन संभाग में आता है। किसमें? उज्जैन संभाग में। नलखेड़ा में प्रसिद्ध भादवा माता का मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। भारत में पहला गौ अभ्यारण्य यही सालरिया गांव में देखने को मिलेगा। आगर मालवा में चीलर, लखुंदर और नेवरज नदियां भी बहती हैं। यहाँ पर्यटन और धार्मिक स्थल की बात करें तो जय बाबा बैजनाथ मंदिर, मोती सागर, रत्न सागर, परसुखेरी बांध और लुज्जा भवानी मंदिर, काल भैरव मंदिर, कमल कुंडी, गणेश मंदिर, बड़े गणेश जी, रणछोड़ मंदिर, गोपाल मंदिर और श्रीमती सती दादी मंदिर, चिंताहरण गणेश मंदिर देखने को मिलेगा। ये सभी आगर मालवा में। इस क्षेत्रफल की बात करें तो 2785 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है आगर मालवा। धार की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि प्राचीन काल में धारा नगरी हुआ करती थी और यहाँ आप देखेंगे इसकी स्थापना आप देखेंगे कि परमार राजा भोज ने की थी। धार जिला इंदौर संभाग में आता है और परमार वंश की राजधानी भी रहा है राजा भोज के समय 11वीं सदी में। राजा भोज ने धार में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी, जो आगे चल के जाके भोजशाला के नाम से भी जाना जाने लगा और सरस्वती की प्रतिमा जो सरस्वती मंदिर के नाम से जाना जाला, यही की बात है।
धार का किला लाल बलुआ पत्थरों से सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने 14वीं शताब्दी में बनवाया था। अमझेरा के राजा बख्तावर सिंह 1857 की क्रांति के समय अंग्रेजों से युद्ध किया और परिणाम स्वरूप इन्हें इंदौर में फांसी दी गई थी। उस समय बहुत लोगों को फांसी दी गई थी। यहाँ की प्रसिद्ध बाघ की गुफाएं भी आपको देखने को मिलेगी। आदि मानव द्वारा अभी अंकित भीति चित्र भी देखने को मिलेंगी इन गुफाओं में। धार के मांडू में होशंग शाह का मकबरा भी आपको देखने को मिलेगा। मांडू में रानी रोमती का महल, हिंडोला महल, जहाज महल, असरफी महल, ये सभी आपको मांडू में जो धार में ही पड़ते हैं। धार में जिले में डायनासोर के जीवाश्म अंडे प्राप्त हुए थे। इसी कारण आप देखते हैं मध्य प्रदेश शासन ने यहाँ डायनासोर जीवाश्म नेशनल पार्क भी स्थापित किया हुआ है। जनजाति की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है धार जनसंख्या में। मूर्ति कला के लिए प्रसिद्ध फड़के स्टूडियो धार में आपको देखने को मिलेगा स्टूडियो। ज्ञान दूत परियोजना डेहरी सराय घाटा बिल्लौद से ही प्रारंभ हुई थी, ये भी आपका धार में ही। सरदारपुर अभ्यारण्य जिसमें खरमोर पक्षी का अभ्यारण्य भी संरक्षण किया जा रहा है धार में। पीथमपुर में निर्यातक संवर्धन पार्क, चतुर्भुज मंदिर अमझेरा में देखने को मिलेगा। यहाँ अगर पर्यटन स्थल की बात करें तो राम पोल दरवाजा, जहांगीर गेट, तारापुर गेट, जहाज महल, हिंडोला महल, होशंग शाह का मकबरा, जामा मस्जिद, जामी मस्जिद, रूपमती मंडप, बाघ गुफा, फड़के संग्रहालय, भोजशाला, लाठ मस्जिद, झीरा बाग महल, ये सभी आपको धार में ही। मांडू इसी जिले में है और जिसे आप लोग सिटी ऑफ जॉय के नाम से जानते हैं। मोहनखेड़ा, मोहनखेड़ा एक पवित्र जैन धर्म से संबंधित तीर्थ है। धार से ही माही और नर्मदा नदी प्रवाहित होती है यहाँ से। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो 8153 वर्ग किलोमीटर और साक्षरता 59% और लिंगानुपात 964 है। गुना, गुना मालवा का प्रवेश द्वार कहा जाता है गुना को, और ग्वालियर संभाग में पड़ता है। 1948 में गुना को मध्य प्रांत में शामिल किया गया था। 1956 में इसे मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था। यहाँ का प्रमुख औद्योगिक नगर आप जानते हैं कि क्षेत्र है चैनपुर। गुना में तेजाजी का मेला भी हर साल लगता है। बांजर बजरंगगढ़ में भगवान बजरंगबली का प्रसिद्ध मंदिर है, बजरंगगढ़ नाम से ही पता चल रहा है। यहाँ आप देखेंगे एक पुराना किला भी है। राघवगढ़ स्वतंत्रता के पूर्व एक रियासत थी। कुंभराज यहाँ की महत्वपूर्ण मंडी है। विजयपुर में आप देखते हैं नेशनल फर्टिलाइजर का कारखाना और गेल भी है। गेल का कारखाना भी आपका विजयपुर में देखने को मिलेगा, जो आपका गुना में पड़ता है। विजयनगर में ही आप देखेंगे भू उपग्रह दूरसंचार अन्वेषण केंद्र भी स्थापित किया गया है। हजीरा, विजयपुर और जगदीशपुर से पाइपलाइन भी निकलती है। पर्यटन स्थल की बात करें तो बजरंगगढ़ किला, 20 भुजा देवी मंदिर, हनुमान टेकरी मंदिर, जैनागढ़, क्राइस्ट किंग चर्च, पंचमुखी हनुमान आश्रम, ये सभी आपको गुना में ही देखने को मिलेंगे। पार्वती सिंध कूनो, ये सभी आपको घोड़ा पछाड़, घोड़ा पछाड़े भी नदियां सभी आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। क्षेत्रफल की बात करें तो 6307 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता की बात करें तो 32.2%, लिंग अनुपात 912 है। वहीं अगर देवास की बात करें हम लोग, देवास जिला है आप जानते हैं, देवों के स्थान के कारण इसे जगह को देवास कहते हैं और 18वीं और 19वीं सदी में यहाँ पर पवार वंश का शासन हुआ करता था। देवास जिला उज्जैन संभाग में पड़ता है और ISO प्रमाण पत्र वाला पहला थाना देवास ही है। नोट छापने का कारखाना जो 1969 में स्थापित हुआ था, ये भी देवास में पड़ता है। बागली नामक स्थान से काली सिंध नदी का उद्गम भी होता है। यहाँ लेदर कॉम्प्लेक्स है, कहाँ? देवास में। आयसर फैक्ट्री भी यहीं देखने को मिलेगा। जाम गोदरानी में पवन ऊर्जा संयंत्र भी आपका देवास में देखने को मिलेगा। देवास टेकरी जहाँ चामुंडा देवी और तुलसी भवानी का मंदिर भी देखने को मिलेगा। सोन कक्ष इंदौर में भोपाल मार्ग में स्थित नगर काली सिंध नदी के किनारे बसा हुआ है। क्योनी वन्यजीव अभ्यारण्य जो सीहोर और देवास के क्षेत्र में आता है। दिल्ली मुंबई कॉरिडोर के तहत देवास के समीप नॉलेज सिटी स्थापित की गई है। देवास में संगीत सम्राट कुमार गंधर्व की स्थापना स्थली भी रहा है और इस जिले को कलाओं का घर भी कहा जाता है देवास को। यहाँ नर्मदा, काली सिंध, छिपरा, दतुनी ये सभी यहाँ बहती हैं। पर्यटन एवं धार्मिक स्थलों की बात करें तो केला देवी मंदिर, महादेव मंदिर, श्री मणि भद्र वीर मंदिर, ग्रेस चर्च, दत्ता मंदिर, गुरुद्वारा, कसब बप मस्जिद, काली मस्जिद, शाही जाता मस्जिद, कबालिया हिल, पवार छतरी, गिड़िया खोह, सयाजी गेट, सुगवारिया गेट, पठान कुआ गेट, नाहर दरवाजा, मंडूक पुष्पर, मीठा तालाब, ये सभी देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल की बात करें तो 7020 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। साक्षरता की बात करें तो 69.3% और लिंग अनुपात आप देखेंगे 942 देखने को मिलेगा। रतलाम की बात करें तो मुगल शाहजहां ने रतलाम जागीर को रतन सिंह को एक हाथी के खेल में उनकी बहादुरी के उपलक्ष्य में प्रदान किया था। शाहजहां आप लोग मुगल सम्राट के बारे में। यह नगर आप जानते हैं सेब नमकीन, आप लोग कहते हैं ना रतलामी सेब दे दीजिए। सोना सट्टा और मावा और साड़ी और समोसा कचौरी के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, लेकिन सेब के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, ये क्लियर है। औरंगजेब द्वारा बाद में रतलाम के सैयद परिवार जो कि शाहजहां द्वारा रतलाम के काजी और सरवनी जागीर के जागीरदार नियुक्त किए गए थे, द्वारा मध्यस्थता करने के बाद रतन सिंह के बेटे को उत्तराधिकारी बना दिया गया था। रतलाम में आप देखेंगे कि जावरा में शुगर मिल भी आपको देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अंगूर उत्पादक जिला भी आप जानते हैं रतलाम है। रतलाम नगर को 1829 में कैप्टन बोथविक ने स्थापित किया था। हुसैन टेकरी एक धार्मिक स्थल है जो जावरा में आपको देखने को मिलेगा। रतलाम जिले में अगर सूती कपड़ा उद्योग मिली, मीटी steel plant, alcohol, mild steel व GI wire, ये सभी आपको उद्योग देखने को मिलेंगे। रतलाम पश्चिम रेलवे जोन का क्षेत्रीय मुख्यालय भी है।
झार में एक प्राचीन शिव मंदिर भी है आपको रतलाम में ही। सैलाना अभ्यारण्य खरमोर नामक पक्षी को संरक्षण किया जा रहा है और कैक्टस गार्डन सैलाना ये भी आपका रतलाम में। बिलपांक में 11वीं सदी का पंचायन शैली का प्राचीन शिव मंदिर और विरूपाक्ष मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। अंगूर अनुसंधान केंद्र भी आपका रतलाम में ही है, ठीक है। पर्यटन स्थलों की बात करें तो इसमें आप देखेंगे बिल्पाकेश्वर मंदिर, शिव मंदिर, विरूपाक्ष महादेव मंदिर, सिपावरा मंदिर, धरौला महादेव मंदिर, गरखन खाई मंदिर, केदारेश्वर मंदिर, आरजी मंदिर, अयाना महादेव मंदिर, कालिका माता का मंदिर, महालक्ष्मी मंदिर, बरबद हनुमान का मंदिर, गढ़खंगे माता का मंदिर, कैक्टस गार्डन, हुसैन टेकरी, अंधी कपिलेश्वर मंदिर, खारमोर पक्षी सेंचुरी, गंगा सागर आदि, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे रतलाम में। क्षेत्रफल की बात करेंगे अगर हम लोग तो 4861 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यहाँ साक्षरता 66.8%, लिंग अनुपात 971। वहीं अगर हम लोग नीमच की बात करें, देखिए यह है नीमच, तो याद रखिए नीमच को मंदसौर से अलग करके 1998 में जिले में विभाजित किया गया था, जिला बनाया गया था। पहले ये किसका हिस्सा हुआ करता था? मंदसौर का। 1800 क्रांति के समय स्वतंत्रता संग्राम में की मध्य प्रदेश में शुरुआत नीमच छावनी से हुई थी, नीमच से ही। नीमच उज्जैन संभाग में पड़ता है और CRPF की जन्म स्थली भी कहा जाता है। वर्तमान में आप देखेंगे CRPF का ट्रेनिंग सेंटर भी आपको देखने को मिलेगा नीमच में। नीमच में government opium and alcohol factory भी स्थापित है। नीमच अफीम उत्पादक जिला है। इस जिले का आकार हृदय की तरह देखने को मिलेगा। हृदय आप लोगों ने देखा है। प्रसिद्ध महादेव का कुकड़ेश्वर मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। और नीमच में जन्मे बाबा डीके की नाट्य शुरुआत अकाल तांडव के लेखन से हुई और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में इन्होंने भाग लिया था और जेल भी गए थे। शहाबुद्दीन ओलिया का उर्स भी लगता है आपका नीमच में। यहाँ झांतला ग्राम पहला ग्राम न्यायालय स्थापित किया गया था। ऑक्टरलोनी इमारत यहाँ पुरानी इमारत है जिसे सर ऑक्टरलोनी ने 1818 में बनवाया था। नया गांव पवित्र चित्रकूट पहाड़ी पर बसा नया गांव सीमेंट प्लांट के लिए जाना जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग 79 यहीं से गुजरता है। अठाना राजस्थान की सीमा पर स्थित एक खूबसूरत शहर है। अठाना नंदन फ्रेंड के लिए जाना जाता है। नवतोरण मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित यह मंदिर नीमच के खोर में आपको देखने को मिलेगा। 11वीं शताब्दी के इस मंदिर में भगवान विष्णु के आकर्षक और विशाल प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी। भगवान विष्णु की प्रतिमा यहाँ बराय रूप में देखी जा सकती है। यह मंदिर चित्तौड़गढ़ से 30-35 किलोमीटर दूर देखने। जीरन का किला नीमच से आप देखेंगे 21 किलोमीटर दूर स्थित है। ऐतिहासिक और सुंदर नगर है जीरन। जीरन नीमच जिले का एक तहसील के अंदर जीरन का किला एक विशेष महत्व है और इसका किले के इतिहास के कई उतार चढ़ाव भी देखें। इस तो यहाँ एक सुंदर तालाब भी देखने को मिलेगा। और भगवान शंकर की प्राचीन मूर्ति जिसमें किलेश्वर महादेव के मंदिर से जानते हैं। क्षेत्रफल की बात करें नीमच में तो आप देखेंगे 4256 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। साक्षरता 70.3%, लिंग अनुपात 954। बैतूल, मराठाओं ने यह जिला 1818 में ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया था बैतूल को, और 1826 में विधिवत रूप से ब्रिटिश अधिकार में चला गया और 1861 में यह सागर और नर्मदा प्रांत में चला गया। बैतूल जिला नर्मदापुरम संभाग के अंतर्गत आता है। और ब्रिटिश सेना ने मुल्ताई में छावनी बनाई थी, आप सभी जानते हैं। बैतूल और शाहपुर मराठा शासक अप्पा साहब के शासन में अलग हो गई थी। मराठा और सेना जून 1862 में बैतूल में रही। यहाँ आप देखेंगे मुक्तागिरी जैन तीर्थ भी आपको बैतूल में देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपके जैन धर्म के 56 मंदिर देखने को मिलेगा। संपूर्ण भारत का मध्य बिंदु भी आपका बैतूल है। संपूर्ण भारत की बात करें, ग्रेफाइट खनिज पाया जाता है और मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कहाँ? बैतूल में। अन्य खनिजों की बात करें तो कोयला, गैस, टिन, संगमरमर, डोलोमाइट यहाँ पाए जाते हैं। सेम वर्मा द्वारा बालाजी का मंदिर भी बनवाया गया था आपका बैतूल में। चिचौली में मध्य प्रदेश का वनोपज संघ का विक्रय केंद्र भी आपका, ये भी आपका बैतूल ही। और साड़ी ताप विद्युत केंद्र भी बैतूल में। यहाँ की मुख्य जनजाति कोरकू है, जिसका चटकोरा नृत्य प्रसिद्ध है। इसकी सडोली प्रथा भी प्रसिद्ध है। यहाँ आप देखें कलीभीत अभ्यारण्य, भालुओं का संरक्षण भी किया जा रहा है, ये भी बैतूल में। कहाँ? बैतूल में। यहाँ के आमला में वायुसेना की सैनिक छावनी भी देखने को मिलेगी। ताप्ती नदी का उद्गम मुल्ताई नामक स्थान से होता है, बैतूल से ही। बैतूल जिले में आप देखेंगे टिश्यू कल्चर लैब स्थापित की गई। प्रथम गोंडी समुदाय केंद्र की स्थापना सन 2012 में यहीं बैतूल में की गई थी। बैतूल में ताप्ता, तवा, माचना और वर्धा नदी प्रवाहित होती है। मुल्ताई प्रदेश की संतरा मंडी भी है यहाँ। घोड़ा डोंगरी में 1930 में गर्जन सिंह कुरकू ने जंगल सत्याग्रह किया था बैतूल में ही। बैतूल उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के क्षेत्र में आता है। इसका क्षेत्रफल आप देखेंगे 10,043 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और आप देखेंगे इसका साक्षरता 68.9% और लिंग अनुपात 971 देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कटनी की। तो आप सभी जानते हैं कि चूना पत्थर के शहर के नाम से आप लोग जानते हैं कटनी को, ठीक है। और ये आप बात करेंगे तो 4950 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है कटनी। आप सभी को मालूम हुआ कि कटनी को 1958 में जबलपुर से अलग करके जिला बनाया गया था। कटनी को चूना नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। प्राचीन नाम इसका मुड़वार है। कटनी के रूपनाथ नामक स्थान पर मौर्यकालीन पाली भाषा में अशोक का अभिलेख भी आपको देखने को मिलेगा। कैमूर में आप लोग ACC की सीमेंट फैक्ट्री भी जो 1923 में स्थापित की गई थी, ये भी देखते हैं। बेलहारी यहाँ पान की काफ़ी प्रसिद्ध है और इसका उल्लेख अबुल फजल ने आईने अकबरी में किया है, तो ये भी याद रखिए। मुडवारा में डोलोमाइट, बॉक्साइट, फायरक्ले, सॉफ्ट स्टोन आदि प्राप्त होता है यहाँ खनिज भी। टेकबान में से नृसिंह भगवान की नरसिंह भगवान या नरसिंह भगवान की मूर्ति, भगवान पार्श्वनाथ की मूर्ति मिली है और यहीं से ब्रह्मी लिपि में एक अभिलेख भी प्राप्त हुआ है। सबसे अधिक चूने का उत्पादन कटनी से ही होता है। कटनी में एस्बेस्टस और सीमेंट और चादरें भी बनाई जाती हैं। ये भी भारत सरकार द्वारा यहाँ स्टोन पार्क स्थापित किया गया है कटनी में। विजय राघवगढ़ के किले में स्थित रंगमहल बहुत प्रसिद्ध है। राजा प्रयागदास के काल में यह विशाल और लोकप्रिय नगर था। रूपनाथ यह तीर्थ स्थल बहोरी बंद से 3 किलोमीटर दूर भगवान शिव की पंचलिंग की आकर्षक प्रतिमा भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। एक दूसरे के ऊपर बनी 3 कुंड देखे जा सकते हैं यहाँ। सबसे निचले कुंड में आप देखेंगे सीता कुंड, बीच के कुंड में आपको देखेंगे लक्ष्मण कुंड, सबसे ऊपर वाले कुंड में राम कुंड, तो आप देख सकते हैं। ये भी आप देखिए देश की पहली किन्नर महापौर कमला जान यहीं की थी, कटनी की। मुड़वाहा कटनी छोटी महानदी और उमदर यहाँ से बहने वाली प्रमुख नदी है। कटनी का सलमनाबाद गांव संगमरमर के पत्थरों के लिए काफी प्रसिद्ध है। बोहरीबंद गांव के आसपास अनेक ऐतिहासिक स्मारकों को देखा गया है जा सकता है। जैन तीर्थकर भगवान शांतिनाथ की 12 फीट ऊंची प्रतिमा भी, भगवान विष्णु और सूर्य की प्रतिमाएं भी यहाँ मुख्य आकर्षण का केंद्र है। यहाँ एक कुंड के निकट स्थित पत्थर में भगवान विष्णु के 10 अवतार भी आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ स्टोन पार्क की स्थापना के बाद इस गाँव का महत्व और बढ़ गया। क्षेत्रफल आपको बता चुका हूँ 4950 वर्ग किलोमीटर में, साक्षरता 72%, लिंग अनुपात 952 है। अगर हम सिवनी जिले के बारे में कुछ पॉइंट देखें तो याद रखिए सिवनी जिले का नाम सियोना नामक जो वृक्ष होता है ना उसके कारण पड़ा है। सबसे ज़्यादा ये वृक्ष यही देखने को मिलेगा, ठीक है। और इस वृक्ष से आप देखते हैं कि ढोलक बनाया जाता है, जो आप ढोला देखते हैं ना, यह जिला सतपुड़ा पर्वत के उत्तर दक्षिण में देखने को मिलेगा सिवनी, ठीक है। और दूसरी धारा शिवमत के अनुयायी शिव भक्तों का बहुल और भगवान शिव के इष्ट देव के रूप में पूजा अर्चना की अधिकता का कारण इसका नाम सिवनी रख दिया गया था, ठीक है। और कालांतर में आप देखेंगे कि इसका नाम सिवनी पड़ गया आगे चल के। सिवनी जिले का निर्माण आप सभी जानते हैं कि 1923 में किया गया था और इसके बाद 1942 तक यह स्वतंत्र जिला बना रहा। इसके बाद आप देखेंगे छिंदवाड़ा जिले में सम्मिलित कर लिया गया और छिंदवाड़ा जिले का अनुभाग रहा। 1956 में भारत में राज्यों का पुनर्गठन हुआ और सिवनी जिला 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का पुनः स्वतंत्र जिला बना, क्योंकि वो 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश गठन में आया था। यह जिला इमारती लकड़ी का मुख्य स्रोत भी है। सागौन इस जिले में काफ़ी पाया जाता है, ठीक है। सिवनी जिला मध्य प्रदेश जबलपुर संभाग में आता है और सिवनी को मध्य प्रदेश का लखनऊ भी कहते हैं। काली मूछ वाले चावल मावावटी के लिए लखाना दोन ये प्रसिद्ध है। जो काली मूछ वाला आप चावल देखते हैं ना, उसी की बात कर रहे हैं।
मुंद्रा से आप देखेंगे बैनगंगा नदी का उद्गम भी यहाँ से निकलती है, बैनगंगा। और पेंच नेशनल पार्क जो आप जानते हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल भी किया गया है, ये भी आप देखेंगे सिवनी जिले में ही पड़ता है। भीमगढ़ यह है, यहाँ आप देखेंगे बैनगंगा नदी पर प्रदेश की सबसे बड़ी मिट्टी का बांध भी देखने को मिलेगा, ये भी सिवनी ही जिले में। ये इस जिले में आपकी दो परियोजनाएं चलती हैं। एक तो आप सुनते हैं रानी अवंतीबाई सागर, ये बरगी नदी पर है, और संजय सरोवर ये अपर बैनगंगा पर है, ठीक है। और इसकी संस्कृति के बारे में बात करें तो आदिवासी बहुल जिला है, आदिवासी अधिक देखने को मिलेंगे आप। इसके अतिरिक्त आप देख सकते हैं हिंदू, मुस्लिम, जैन, ईसाई, गोंड, ये सभी भी पाए जाते हैं। और जिले में गोंड आदिवासी संस्कृति अधिक देखने को मिलेगी। गोंड एक तरह से आपके आदिवासी ही हुआ करते हैं। जिले में नवरात्रि, श्री रामनवमी, श्री कृष्ण जन्माष्टमी, गणेश उत्सव, पोला एवं बड़गा, मेघनाथ मेला, दीपावली, रक्षाबंधन, भुजलिया और महावीर जयंती, गुड फ्राइडे, प्रभु यीशु जन्म दिवस, प्रभु भोज, बप्तिस्मा, ईद मेला और मुहर्रम, मुंडारा का मेला, छपारा में आप देखेंगे बैनगंगा का मेला, ये सभी होते रहते हैं, ठीक है। यहाँ के दर्शनीय अगर स्थलों की बात करें तो दल सागर तालाब, दिगंबर जैन मंदिर, माँ वैष्णो देवी का मंदिर सिलादेही में, कातल बोड़ी साई मंदिर नगझर में, दिगोरी हनुमान मंदिर जाम, कत्यायनी सिद्धपीठ बंडोल, माँ बंजारी देवी का मंदिर छपरा, श्री सिद्धधाम मठ घोघरा में, माँ अंबाबाई देवजी का मंदिर आमागढ़, अमोदागढ़ छुई, रिछारिया बाबा का मंदिर घनौरा, पायली रेस्ट हाउस घनौर, ये भी आपको देखने को मिलेंगे। मोगली लैंड पेंच नेशनल पार्क भी यहाँ देखने को मिलेगा। इसका लिंगनपात देख सकते हैं, ठीक ठाक है, 982 है। मध्य प्रदेश में सबसे अच्छा कह सकते हैं कि ठीक ठाक है, ठीक है। बालाघाट आप देखते हैं कि सबसे ज़्यादा है यहाँ। साक्षरता की बात करें तो 72.2% और इसकी बात करें क्षेत्रफल की तो 8758 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है आपका। अगला है आपका राजगढ़। तो राजगढ़ जिला राजगढ़ बिहारा के नाम से जानते हैं इसे, राजगढ़, ठीक है। और राजगढ़ को 1776 में महाराजा गजन सिंह ने अपने पुत्र के नाम से बसाया था। आप देखते हैं कि उस समय के राजा अपने पुत्र के नाम, पुत्रियों के नाम, माँ बाप के नाम, इस तरह के स्थानों के नाम रखते रहते थे। राजगढ़ ये भोपाल संभाग में पड़ता है। इसमें राजगढ़ की प्रमुख नदियों की बात करें, काली सिंध, नेवाज, पार्वती, अनाज, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। राजगढ़, राजगढ़ से भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। क्या पूछता है राजगढ़ से?
और आप सभी को मालूम होगा कि भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़ ये सभी आपके भोपाल ही संभाग में पड़ते हैं। 1995 में मानव विकास रिपोर्ट प्रस्तुत करने वाला राजगढ़ भारत का पहला जिला था। ये भी आपका क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है। ब्यावरा में राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा है। ब्यावरा काली सिंध नदी के तट पर बसा हुआ है। ब्यावरा के समीप ही पशुपति नाथ मंदिर भी देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का सबसे अधिक रेगिस्तानी जिला है आपका राजगढ़। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO की 2007 की रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में मुंह के कैंसर के सबसे अधिक मरीज आपको राजगढ़ में ही देखने को मिलेगी। ये गलत है। चिड़ीखो को मालवा का कश्मीर भी कहा जाता है। 1978 में स्थापित वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी के मध्य में स्थित है। रानी रोमती और बाज बहादुर की मजार सारंगपुर में जो देखने को मिलेगी राजगढ़ में। यहाँ नरसिंहगढ़ का अभ्यारण्य भी देखने को मिलेगा। गिन्नौरगढ़ का किला भी काफी प्रसिद्ध है। किले के आसपास आप देखेंगे तोते काफी प्रसिद्ध, तोते भी पाए जाते हैं, तोते आप समझते हैं। नरसिंहगढ़ के किले के परिसर में पूरा नरसिंहगढ़ बसा हुआ है। और पर्यटन धार्मिक स्थलों की बात करें तो बैजनाथ महादेव मंदिर, श्यामजी शंका मंदिर, जलपा माता का मंदिर, दरगाह शरीफ, खोरी महादेव मंदिर, चिड़को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बेवा मांडू, परस राम तालाब, नपनेरा झील, चापी डैम झील, ये सभी भी देखने को मिलेंगी। पीलूखेड़ी यहाँ का औद्योगिक क्षेत्र है, ठीक है। परसराम तालाब, चिड़ीखो, नापानेरा, छापी डैम, ये सभी आपको देखने को मिलेगी। ये बात करें क्षेत्रफल की तो 6153 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें तो औसत मध्य प्रदेश का जो है उससे कम 61.2%। लिंगानुपात देखेंगे 956 देखने को मिलेगा। सीहोर की बात करें तो याद रखिए विंध्याचल की पहाड़ियों में के बीच में बसा हुआ मालवा अंचल का यह जिला ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व के लिए काफी प्रसिद्ध है। जैव सिख, शैव, सिख, जैन, वैष्णव, बौद्ध और नारद नाथ संप्रदाय के अवशेष भी यहाँ मिले हुए हैं। और भोपाल रियासत का यह हिस्सा 1972 में स्वतंत्र अस्तित्व में आया था। महर्षि पतंजलि, भगवान राम, लक्ष्मण, सीता की यहाँ आने के प्रमाण भी मिलते हैं। पूर्व में यहाँ यह स्थान सिद्धरापुर के नाम से जानते थे। मगध देश चंद्रगुप्त, अशोक महान, राजा भोज, पेशवाओ, रानी कमलावती, नवाबों का ऐतिहासिक महत्व के रूप में भी इसकी पहचान जुड़ी रही है। यानी कि इन शासकों का भी इससे नाम जुड़ा रहा है, ठीक है, सीधा सा। प्राचीन समय में सीहोर को नाम सिंहपुर के नाम से भी आप लोग जानते थे। भोपाल संभाग में पड़ता है, ये सभी आप लोग जानते हैं। शैक्षणिक दृष्टि से भी आप कह सकते हैं जिले का काफी अच्छा महत्व है। 1835 में यहाँ हाई स्कूल की स्थापना पॉलिटिकल एजेंट लिंकनसन ने कराई थी। इस स्कूल में से सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश हिदायतुल्लाह और मुख्य न्यायाधीश बांचू तथा चीफ इंजीनियर मिर्जा फहीम बेग ने शिक्षा प्राप्त कर सारे देश और दुनिया में नाम घोषित किया है। तो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी अच्छा है।
सीहोर जिला प्राकृतिक सौंदर्य नर्मदा, कोलांस, पार्वती और दूधी, नवरोज, कोलार, अजनल, सीवान और लोरिया नामक नदियां भी यहाँ से जाती रहती हैं, बहती रहती हैं। पर्यटन स्थल की बात करें तो गणेश मंदिर, जामा मस्जिद, जैन मंदिर, हनुमान फाटक, चर्च, गुरुद्वारा, रामलला मंदिर, सलकनपुर दुर्गा माता मंदिर ये देखने को मिलेगी। सारू मारू की गुफाएं भी आपको देखने को मिलेंगी। इनमें मिले शिलालेखों के मौर्य सम्राट अशोक के पुत्र पुत्री कहाँ आए थे, उन्हीं से संबंधित है। गोपालपुर में आप देखेंगे राजा चंद्रगुप्त द्वारा स्थापित गणेश मंदिर भी है। कुंवर चैन सिंह और मेड़हाक के मध्य 1924 में सीहोर के दशहरा मैदान में युद्ध हुआ था और इस युद्ध में कुंवर चैन सिंह शहीद हो गए थे, जिनका स्मारक आज भी यहाँ बना हुआ है। मध्य प्रदेश के गठन के पहले सीहोर को निजाम ए मशरीफ के नाम से जानते थे। सीहोर की बुदनी तहसील में रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना भी है और बुदनी में ही आप देखेंगे ट्रैक्टर प्रशिक्षण भी केंद्र भी है। सलकनपुर में बीजासेन माता का मंदिर भी देखने को मिलेगा। इस क्षेत्र को राज्य सरकार ने पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित करने की घोषणा भी की है। बरलाई में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सहकारी शक्कर कारखाना भी देखने को मिलेगा, चीनी कारखाना। सीहोर में सरमती और चंदोसी किस्म का गेहूं संपूर्ण भारत में प्रसिद्ध है। इसमें चंदोसी नामक गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन सीहोर में ही होता है। प्रदेश का पहला खेल आवासीय महाविद्यालय भी सीहोर में आपको देखने को मिलेगा। पानगुड़ारिया से ही अशोक के अभिलेख भी मिले हुए हैं। इस जिले को निम्न परियोजनाएं लाभान्वित करती हैं: कोलार परियोजना, नर्मदा घाटी परियोजना, बारना परियोजना, इन्हें भी याद रखिए। यहाँ जामा मस्जिद का निर्माण मुगुद्दीन ने करवाया था। और क्षेत्रफल की बात करें 6578 वर्ग किलोमीटर, साक्षरता की बात करें 70.1% और लिंगानुपात 918 है। डिंडोरी 1998 में मंडला जिले को विभाजित करके डिंडोरी बनाया गया था। तो पहले ये मंडला जिले का हिस्सा हुआ करता था। 1998 में डिंडोरी को मंडला से अलग करके बनाया गया था। और याद रखिए ये शहडोल संभाग में पड़ता है। किसमें? शहडोल संभाग। डिंडोरी जिला नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है और इस जिले में लाल पीली मिट्टी का मिश्रण पाया जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क यही है जीव, और यहाँ एक जीवाश्म पार्क है जो मात्र 270 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। मध्य प्रदेश का न्यूनतम संचित जिला भी है सायपुरा, यहाँ का कोयला क्षेत्र है। सबसे कम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत इसी जिले में देखने को मिलेगी। और मध्य प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व डिंडोरी का है, 94 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। पर्यटन स्थल की बात करें तो national forest fossil park, Kukkarmad Shiv मंदिर, कपिलधारा कला एम्पोरियम, कपिलधारा झरना, डगोना झरना, देवलाना गुफा, ये भी आपकी डिंडोरी में ही देखने को मिलेगी। नर्मदा और सिंगरौली भी यहीं से निकलती है। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो 7470 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें तो 63.9%, लिंग अनुपात 1002, ठीक है, काफी अच्छा है। पन्ना, आप सभी जानते हैं कि संभाग में ये किस में पड़ता है?
सागर संभाग में पड़ता है। राजा दधीची और राजा पद्मावत का राज्य था ये प्राचीन काल में। संपूर्ण भारत में हीरे के उत्पादन के लिए पन्ना को काफ़ी आप लोग जानते हैं। हर वर्ष यहाँ देखेंगे 80,000 कैरेट उत्पादित हुआ है। अभी भी आप देख रहे हैं कि कुछ हीरे की कुछ जानकारी मिली है, पेड़ काटने की बात आंदोलन भी चल रहा है। 2009 में NMDC ने यहाँ हीरे का फिर से खनन शुरू किया। पन्ना में हीरे की खान है और साथ ही यह स्थान प्राचीन और सुंदर मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। इसी कारण इसे मंदिर की नगरी भी कहते हैं। और यहाँ स्थित संत प्राणनाथ और श्री बलदेव जी के मंदिर तीर्थगणों के बीच प्रसिद्ध हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भी है और जहाँ टाइगर रिजर्व और कई दुर्लभ वन्य जीव भी पाए जाते हैं। मूल रूप से 13वीं शताब्दी तक गोंड विस्थापन था और पन्ना राज्य छत्रसाल बुंदेला द्वारा राजधानी भी बनाया गया। पन्ना 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश में विलय कर लिया और जो विंध्य क्षेत्र के नए भारतीय राज्य का एक हिस्सा। पन्ना में परिणामी संप्रदाय दुनिया की अनुयायियों के लिए काफ़ी अच्छा पवित्र स्थल है। पन्ना की अजयगढ़ तहसील मध्य प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी है। पन्ना टी हाउस भी है पन्ना में। पन्ना नेशनल पार्क, यहीं प्रोजेक्ट टाइगर भी शामिल है। यहाँ पर गंगऊ वन्यजीव अभ्यारण्य भी काफ़ी प्रसिद्ध है। अजयगढ़ में एक प्रसिद्ध किला भी है। मध्य प्रदेश का आंवला जिला भी कहते हैं क्योंकि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा आंवला यहीं होता है। पांडव जलप्रपात और गुफाएं आकर्षण का यहाँ केंद्र भी है। पुरैना पन्ना का औद्योगिक केंद्र है। सबसे अधिक संरक्षित वन पन्ना में ही। और यहाँ स्थलों की बात करें धार्मिक और पर्यटन घूमने लायक तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, पांडव फाल और गथा फॉल, महामती प्राणनाथ जी मंदिर, बड़ी देवी मंदिर, बलदेव मंदिर, जुगल किशोर मंदिर, राम जानकी मंदिर, स्वामी मंदिर, सारंग मंदिर, बालाजी मंदिर, गोविंद मंदिर, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। दमोह की बात करें तो आप सभी को है मालूम कि सागर संभाग में पड़ता है और दमोह का इतिहास बहुत पुराना है। सिंग्रामपुर में मिले पुराने काल के पाषाण हथियार इस का बात का साक्ष्य भी है और इस स्थान पर करोड़ों वर्ष मानव सभ्यता का पालन भी रहा है। 5वीं शताब्दी में यह पाटलिपुत्र के भव्य एवं शक्तिशाली गुप्त साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था। इसका सबूत आप देखेंगे कि जिले के विभिन्न स्थानों पर पाए जाने वाले शिलालेखों, सिक्कों और दुर्गा मंदिर अन्य वस्तुओं से मिलता है, जिसका संबंध आप देखेंगे समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त के काल से है। 8वीं से लेकर 12वीं शताब्दी के मध्य दमोह जिले का कुछ भाग चैदी साम्राज्य में के अंतर्गत आता था और जिसमें कलचुरी राजाओं का शासन था। उनकी राजधानी त्रिपुरी हुआ करती थी। 14वीं शताब्दी में दमोह में मुगलों का आधिपत्य शासन रहा और ग्राम सलेया तथा बटियागढ़ में पाए जाने वाले पाषाण शिलालेखों में खिलजी और तुगलक वंश का शासन भी का उल्लेख में मिलता है। बाद में मालवा में ने यहाँ शासन किया, मालवा शासकों ने। और 15वीं शताब्दी के आखिरी दशक में गौंड वंश के शासक संग्राम सिंह ने इस पर अपनी शक्तिशाली और बहुआयामी साम्राज्य में किया, जिसमें 53-52 जिले हुआ करते थे उस समय की बात करें।
हिडोरिया के ठाकुर किशोर सिंह, सिंगरामपुर के राजा देवी सिंह और किरीजोग के पंचम सिंह, गंगाधर राव, रघुनाथ राव, मेजबान सिंह, गोविंद राव इत्यादि कुशल नेतृत्व में अंग्रेजों के खिलाफ 1857 के विद्रोह में भाग लिया। पौराणिक कक्षा के कथाओं के अनुसार दमोह शहर का नाम नरवर की रानी दमयंती, जो कि राजा नल की पत्नी हुआ करती थी, इन्हीं के नाम पर पड़ा था। दमोह में आप देखेंगे पीतल नगरी के नाम से भी आप जानते हैं दमोह को। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बल श्रमिकों की संख्या आपको दमोह में देखने को मिलेगी। कुंडलपुर जैन तीर्थ भी आपको दमोह में देखने को मिलेगी। बत्तीसगढ़ का किला पारसियन वास्तुकला का सर्वोत्तम उदाहरण है, ये भी आपको यहीं देखने को मिलेगा दमोह में। औद्योगिक केंद्र की बात करें तो अमानपुर यहाँ देखने को मिलेगा। निदान कुंड जलप्रपात भैंसा दमोह में ही देखने को मिलेगा। जटाशंकर मंदिर, नौलेश्वर मंदिर, गिरी दर्शन, सिंगौरगढ़, निदान कुंड, नजारा, सद्भावना शिखर आदि ये भी आपको दमोह में ही। रानी दुर्गावती अभ्यारण्य भी आपको यहाँ डायमंड सीमेंट कारखाना स्थापित किए गए हैं और बांदकपुर हिंदू तीर्थ स्थान भी है। इसका क्षेत्रफल देख सकते हैं 7306 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। 69.7% यहाँ साक्षरता है, लिंग अनुपात 910 है। ठीक है। नरसिंहपुर आप देखिए कि लगभग मध्य भारत में है और मध्य प्रदेश राज्य की स्थिति भी देश के मध्य भाग में, इसलिए तो मध्य प्रदेश को आप लोग मध्य प्रदेश कहते हैं, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। नरसिंहपुर जिला आपका संभाग जबलपुर में पड़ता है। जिले का नाम नरसिंहपुर यहाँ स्थित नरसिंह मंदिर के नाम पर पड़ा है और इस मंदिर का निर्माण जाट सरदार ने करवाया था। चौरागढ़ में आप देखेंगे गोंड राजा संग्राम सिंह द्वारा बनवाया गया किला है 15वीं शताब्दी का। बरहाटा में महाभारत कालीन नगर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है। और इस क्षेत्र का संबंध आप देखेंगे महाभारत हो, रामायण हो, इनसे भी देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। महाभारत में बरमान घाट, ये इस सब धारा पर पांडवों द्वारा नर्मदा की धारा को एक रात में बांधने का प्रयत्न, ये भी कथाएं मिलती रहती हैं। 1942 में चीचली में सत्याग्रह जुलूस पर हुए गोली चालन में मनसाराम और गोरा देवी शहीद हो गए थे। सैकड़ों आंदोलनकारियों ने दमन चक्र को हंसते हंसते झेला और ब्रिटिश शासन के विरुद्ध त्याग। और आप समझ सकते हैं कि इतनी आज़ादी हम लोगों को बहुत आसानी से नहीं मिली हुई है, लेकिन हम उसकी कीमत कहाँ समझते हैं। नरसिंहपुर जिले का अरहर तुअर दाल उत्पादन में प्रथम स्थान है। बादशी में महाभारत कालीन किचाक की मूर्ति, विशाल मूर्ति थी। शक्कर उत्पादन में भी नरसिंहपुर जिला प्रथम स्थान पर है। पर्यटन और धार्मिक स्थल ब्राह्मण घाट, दामरू घाटी, बलथारी, बुहानी, बरमान का मेला ये भी देखने को मिलेगा। ओशो की मान्यता वाला श्रीधाम यहीं पर आपको देखना। हिंदी भाषी क्षेत्र में नरसिंहपुर पहला पूर्ण साक्षर जिला। गन्ना अनुसंधान केंद्र भी आपको नर्मदा, दूधी, शक्कर, उमर, सीता, रेवा ये भी। क्षेत्रफल की बात करें तो 5133 वर्ग किलोमीटर। साक्षरता की बात करें तो 75.2%, लिंगानुपात 920 देखने को मिलेगा। ये भी काफ़ी अच्छी बात। छिंदवाड़ा भी आप लोगों ने सुना होगा।
याद रखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। इसका क्षेत्रफल आप देखेंगे 11,815 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। छिंदवाड़ा आप जानते हैं कि जबलपुर संभाग में पड़ता है। और याद रखिए इस छिंदवाड़ा इसलिए नाम रखा कि जो छिद ताड़ होता है इसकी यहाँ ज़्यादा संख्या पाई जाती है, ठीक है। और शेरों की बहुतायत संख्या होने के कारण सिंह बाड़ा भी कहते हैं इसे, तो ये भी आप लोग याद रखिए। यहाँ कुछ धार्मिक और पुरातात्विक स्थलों की बात करें तो हिंगलाज माता मंदिर, पातालकोट तामिया विकासखंड, छोटा महादेव गुफा तामिया, देवगढ़ किला मोहखेड़, नीलकंठी छिंदवाड़ा, अनहोनी तामिया, गोटमार मेला, पंडोरना विकासखंड, कुकड़ी खापा झरना, बादल भोई आदिवासी संग्रहालय छिंदवाड़ा, कल्याणी देवी मंदिर, शारदा देवी सालीवाड़ा। छिंदवाड़ा आप जानते हैं कि कमलनाथ से भी जुड़ा हुआ है, ये भी आप लोग याद। पेंच नेशनल पार्क का कुछ हिस्सा आप देखिए कि छिंदवाड़ा में पड़ता है। गोटमार प्रथा प्रचलित है जहां जाम नदी के तट पर पांडुरना में। मानव संसाधन विकास संस्थान केंद्र आपका छिंदवाड़ा में। देश का पहला मसाला पार्क भी यहीं स्थापित किया गया था। एग्रो कॉम्प्लेक्स भी यहीं स्थापित है। जलप्रपात कुकड़ी, लिहाई, तामिया भी छिंदवाड़ा में ही देखने को मिलेंगे। छिंदवाड़ा के पातालकोट में आदिम जाति भारिया निवास करती है। छिंदवाड़ा में कन्ह पेंच घाटी, दमुआ, परासिया, जामोई कोयला उत्खनन के प्रमुख केंद्र हैं। आदिवासी संग्रहालय भी आपको छिंदवाड़ा में देखने को मिलेगा। सीधी बादल भोई आदिवासी म्यूजियम को 1954 में स्थापित किया गया था। 1975 में इसे राज्य म्यूजियम का दर्जा मिला। 1997 में इसका नाम बदलकर क्रांतिकारी जनजातीय नेता बादल भोई के नाम पर रखा गया। बादल भोई का जन्म आप याद रखिए 1845 में हुआ था। उन्होंने अंग्रेजों से संघर्ष किया और 1940 में और उनकी डेथ हो गई। देवगढ़ का किला 15वीं सदी में गौंड के राजा द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था और मुगल वास्तुकला से मिलता है। लिंगानुपात की बात करें 964 और साक्षरता दर देखेंगे आप लोग 71% देखने को मिलेगा। ठीक है, उमरिया की बात करें, उमरिया जिले मध्य प्रदेश के उत्तर पूर्व में देखने को मिलेगा। इसका गठन आप सभी जानते हैं कि 1998 में शहडोल से अलग करके बनाया गया था। शहडोल का हिस्सा हुआ करता था। उमरिया जिला शहडोल संभाग में आता है और उमरिया मध्य प्रदेश में सबसे अधिक लाख उत्पादन करता है। लाख से चपड़ा बनाने का कारखाना भी आपको देखने को मिलेगा सरकारी। लोधी राजपूतों ने यहाँ नर्मदा किनारे लक्ष्मी नारायण नामक मंदिर भी बनवाया था। बांधवगढ़ नेशनल पार्क भी यहीं देखने को मिलेगा। बाघों की का घनत्व सबसे अधिक है इसमें। और पार्क 32 पहाड़ियों से घिरा हुआ है। प्रोजेक्ट टाइगर भी सम्मिलित है। ताला नामक स्थान प्रागैतिहासिक काल तक है, ये भी आपका कहाँ देखने को मिलेगा? उमरिया में। पानपठा और जोहिला जहाँ की कोयला उत्पादक क्षेत्र है। जोहिला क्षेत्र जोहिला नदी के किनारे बसा हुआ है। बांधवगढ़ का किला काफी पुरातात्विक और ऐतिहासिक महत्व की एक जगह है। यह एक प्राकृतिक अभेद्य किला है और एक पहाड़ी पर खड़ा हुआ है। यह एक किला की दीवार से घिरा हुआ है और पहाड़ी भी इस किले का एक हिस्सा। किले में भगवान विष्णु की मूर्ति भी देखने को मिलेगी।
2004 में एक योजना एक ग्राम एक सरोवर के तहत उमरिया को 800 से अधिक मिनी डैम का निर्माण किया गया था, जो आज Limca book of world record में शामिल है। Sanjay Gandhi thermal power station भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल की बात करें तो 4076 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। साक्षरता दर देखेंगे आप लोग 65.9%, लिंग अनुपात 950 देखने को मिलेगा, ये भी याद रखिएगा। अगला जिला है हमारे सामने शहडोल। तो शहडोल जिला बेहरी, इसमें आप देखिए सहस्त्र डोल से शहडोल नाम का बना। सहस्त्र डोल का अर्थ होता है क्या? हजारों तालाब। और प्राचीन समय में इस क्षेत्र में हजारों की संख्या में तालाब हुआ करते थे, इसलिए इसका नाम एक तरह से सहस्त्र डोल से शहडोल हो गया। ठीक है। महाभारत काल में पांडवों के अज्ञातवास के दौरान जिस विराट नगर का वर्णन मिलता है वो भी आप देखेंगे शहडोल में ही पड़ता है। यहाँ के पाताल कुंड में अर्जुन कुंड भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर समी के वृक्ष भी पाए जाते हैं जिनका वर्णन महाभारत ग्रंथ में देखने को मिलेगा आपको। सोहागपुर कोयला खदान इसी क्षेत्र में आती है, कोयलांचल के रूप में भी जानते हैं इसे। और यहाँ से कोल बेड मीथेन के भंडार भी मिले हैं। यहाँ रिलायंस ग्रुप का मीथेन गैस आधारित एक संयंत्र स्थापित है और यूरेनियम खनिज में होने की संभावना भी यहाँ पाई गई है। देवलुंद में सोन नदी पर बाण सागर परियोजना है, इस बाण सागर बांध भी बना है। देश की पहले किन्नर विधायक शबनम मौसी सोहागपुर से चुनाव जीती थी, ये भी याद रखिएगा। आप समझिए कि यहाँ मतलब किन्नर भी चुनाव जीती है, पहली विधायक थी शबनम मौसी, ठीक है, कहाँ से? सोहागपुर। और बाणगंगा में कलचुरी शासक युवराज देव द्वारा निर्मित विराटेश्वर मंदिर भी देखने को मिलेगा। अंतरा में कंगाली देवी का मंदिर भी देखने को मिलेगा। बुढ़ार स्वतंत्रता आंदोलन का प्रमुख केंद्र भी रहा है। बॉक्साइट का उत्खनन भी यहाँ से होता है। सोन नदी पर सोन घड़ियाल अभ्यारण्य जो सीधी और शहडोल सीमा पर देखने को मिलेगा। पनपठा अभ्यारण्य शहडोल में, यहाँ तेंदू पत्ता का भी उत्पादन होता है और आप सभी जानते हैं तेंदू पत्ते से एक तरह से बीड़ी बनाई जाती है। क्षेत्रफल आप देखेंगे 5671 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और क्षेत्रफल यहाँ साक्षरता की बात करें तो 66.7%, लिंगानुपात 974 देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे सीधी, तो सीधी रीवा संभाग में आता है और सीधी में नॉर्दर्न कोल फील्ड लिमिटेड का मुख्यालय भी है। ये भी घोघरा में चंदी देवी का मेला भी लगता है, ये भी सीधी में। यहाँ संजय गांधी नेशनल पार्क भी आपको देखने को मिलेगा, जिसको 2007 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। कोंडरम नामक खनिज का उत्पादन हुए होता है। सोन घड़ियाल अभ्यारण्य शहडोल और सीधी जिला पर सीमा पर देखने को मिलेगा। और जेके सीमेंट और भारत सीमेंट का कारखाना भी आपको सीधी में देखने को मिलेगा। सीधी में आप संजय डूबरी और बगदरा अभ्यारण्य भी देखने, बगदरा और डूबरी कोयला उत्पादक क्षेत्र भी हैं। नदियों की बात करें सोन, गोपद और बनास नदी यहाँ से बहती है। सीधी को बाण सागर परियोजना से लाभ मिलता है। साक्षरता की बात करें तो 64.4, लिंगानुपात आप देखेंगे 957।
आगे आपका है अनूपपुर। अनूपपुर की अगर हम लोग बात करें तो यह जिला 15 अगस्त 2003 को शहडोल से अलग करके बनाया गया था। ठीक है, तो याद रखिए पहले अनूपपुर आपका शहडोल में हुआ करता था, शहडोल का एक तरह से भाग हुआ करता था। भौगोलिक दृष्टि से अमरकंटक एक पहाड़ी जिला है और मैकाल पर्वत श्रृंखला पर बसा हुआ है। अमरकंटक को पवित्र नगर भी घोषित किया गया है और यहाँ से नर्मदा, सोन, जोहिला नदी का उद्गम भी होता है। अमरकंटक हिल स्टेशन भी है। अनूपपुर सोन नदी के किनारे बसा हुआ है। याद रखिए देश का पहला जनजातीय विश्वविद्यालय इंदिरा गांधी जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक में ही देखने को मिलेगा और अमरकंटक आपका अनूपपुर में है। जैन धर्म का महाकुंभ अमरकंटक में आयोजित किया गया था। जैन तीर्थकर आदिनाथ की सबसे बड़ी अष्ट धातु की प्रतिमा भी आपको देखने को मिलेगा। और अमरकंटक की पहाड़ी पर नागपुर के भोंसले ने नर्मदा मंदिर बनवाया था और रीवा के बघेल राजा ने परिक्रमा स्थल भी बनवाया, तो ये भी याद रखिए। यहाँ कपिल धारा जलप्रपात और दुग्ध जल धारा प्रपात भी देखने को मिलेगा। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र भी यहाँ है आपका, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, यहाँ पर कोयला, फायरक्ले और बॉक्साइट परत भी आपको देखने को मिलेगी। ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान भी देखने को मिलेगी। अमलाई में ओरिएंटल पेपर मिल भी आपको देखने को मिलेगी। अमरकंटक में कलचुरी शासकों ने कई मंदिरों का निर्माण करवाया। पर्यटक में आप देखेंगे धार्मिक स्थल नर्मदा मंदिर, माई की बगिया, सोनमुंडा, भंगू मंडल, कबीर चबूतरा, जलेश्वर महादेव मंदिर, कपिल धारा झरना, दूध धारा जल झरना, शंभू धारा, दुग्ध धारा झरना, सर्वोदय जैन मंदिर, गणेश मंदिर, ये सभी आपको अनूपपुर। भृंग ऋषि की गुफाएं आपको देखने को मिलेगी। कोटमा अनूपपुर की एक कोल माइंस भी है। अमरकंटक ताप विद्युत गृह को जलापूर्ति सोन नदी देती है, ये भी आपका अनूपपुर जिले में ही। क्षेत्रफल की बात करें तो 3701 यानी कि 3701 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें 67.9 और 976 यहाँ आपको लिंगानुपात देखने को मिलेगा। बुरहानपुर, तो बुरहानपुर जिले को आप जानते हैं कि 15 अगस्त 2003 को पूर्वी निमाड़ यानी कि खंडवा से अलग करके बनाया गया था। तो बुरहानपुर पहले खंडवा का हिस्सा हुआ करता था। ठीक है, बुरहानपुर को 3 तहसीलों को मिलाकर एक तरह से बनाया गया था। और 1388 के आसपास राजकुमार नासिर खान द्वारा शेख बुरहानुद्दीन के नाम पर एक तरह से इसका नाम पड़ा। बुरहानपुर नगर ताप्ती नदी के उत्तरी किनारे पर है। आईनी अकबरी में बुरहानपुर का उल्लेख उद्यानों की नगरी के रूप में किया गया, जिसमें कुछ क्षेत्रों में चंदन उगाया जाता है, चंदन की लकड़ी। असीरगढ़ के किले को दक्कन का दरवाजा भी नाम से जानते हैं। इसको जीते बिना दक्षिण भारत में प्रवेश करना मुश्किल होता है। 1601 में अकबर ने अपनी अंतिम विजय असीरगढ़ के किला को जीता था। 1617 में जहांगीर ने राजकुमार परवेज की जगह पर राजकुमार खुर्रम को दक्कन का राज्यपाल नामांकित किया था। उसे शाही की उपाधि भी दी थी। मुमताज महल का शव ताप्ती के उस पार यानी कि जिंदाबाद के एक बगीचे में दफन किया गया था। मुमताज का वास्तविक नाम, वास्तविक कब्र यही है बुरहानपुर में। ठीक है, इसके बाद आप देखते हैं बाकी। सिखों के धार्मिक स्थल के रूप में बुरहानपुर अपना महत्व रखता है। गुरु नानक देव और गुरु गोविंद सिंह यहाँ पधारे थे। राजा की छतरी मुगल सम्राट औरंगजेब के आदेश के राजा आदेश से राजा जयसिंह के सम्मान में इस छतरी का निर्माण हुआ था, ये भी याद रखिए। इच्छान देवी का मंदिर, और ऐसी मान्यता है कि एक मराठा सरदार ने इच्छाओं की पूर्ति करने वाली देवी इच्छा से मान्यता ली थी और यही उससे पुत्र की प्राप्ति हुई थी। वह इच्छाओं देवी का एक मंदिर और कुआं बनवाया। जब उसकी इच्छा पूर्ति हुई तो उसने एक कुएं और मंदिर का निर्माण, चैत मास में मेला भी लगता है, आप लोग भी जाके देख लीजिएगा, अगर इच्छा पूर्ति होती हो तो हो जाए। खूनी भंडारा, मुगल शासकों ने 8 जल प्रदाय प्रणालियों के निर्माण करवाए, जिसमें विभिन्न समय समय पर जल जन संपन्न नगरी में काफी मात्रा में जल प्रदान किया गया। मध्य प्रदेश शासन ने 2010 में संरक्षित स्मारक घोषित किया गया। मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र चांदनी ताप विद्युत केंद्र नेपानगर, ये भी आपका बुरहानपुर में। नेपानगर में आप देखते हैं कि नेशनल न्यूज पेंट कारखाना भी है। दरगाह हकमी कमली सैयदी और मौलाना ए बाबा अब्दुल कादरी हकीम उद्दीन की स्मृति में बनाई गई इस दरगाह की सुंदरता और इसके आसपास के बाग बगीचे और साफ सफाई से गहन रूहानी सुकून, आत्मिक शांति की अनुभूति होती है, तो जाके देख लीजिएगा। यहाँ आप देखेंगे बोहरा संप्रदाय के हजारों तीर्थ यात्री भी आते हैं। दरगाह लोधीपुरा गांव में देखने को। शाही हमाम, यह स्मारक फारूकी किले के अंदर देखने को मिलेगा। मुगल बादशाह शाहजहां द्वारा बनवाया गया था और ये स्मारक के बीचों बीच अष्टकोणीय स्नान कुंड भी देखने को मिलेगा। खूनी भंडारी जल आपूर्ति प्रणाली से जुड़ा हुआ था। स्मारक मुगल चित्रकला आपको देखने को मिलेगी। बुरहानपुर को बुनकरों का नगर भी कहते हैं। बुरहानपुर में गांजा उत्पादन भी होता है, गांजा वही, ठीक है। प्रदेश में एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय बुरहानपुर में देखने को मिलेगा। ये आप देखेंगे 3227 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसके क्षेत्रफल की बात कर रहा हूँ। साक्षरता की बात करें तो 64.4%, लिंग अनुपात 951 देखने को मिलेगा। विदिशा को देख लीजिए। विदिशा जिला भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है और इस शहर, इसका प्राचीन नाम अगर हम बात करें तो बेसनगर, बेलसा और महाबलिस्तान, ये सभी आपके विदिशा के ही पुराने नाम हैं। मुगल काल में इसे आलमगीर कहा जाता था। 1952 में भारत के राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने इसको विदिशा नाम दिया। 1956 में मध्य प्रदेश को राजस्थान की एक तहसील मिली सिरोंज, जो विदिशा में आज हिस्सा है। इसी जगह से सिंध नदी का उद्गम भी होता है। उदयगिरी की गुफाएं गुप्तकालीन है और इस गुफा के द्वार पर विष्णु भगवान की वराह प्रतिमा भी आपको देखने को मिलेगी। वीर सिंह साव का अभिलेख भी देखने को मिलेगा। इस नगर का वर्णन कालिदास ने अपनी सुप्रसिद्ध ग्रंथ मेघदूत में किया है, तो याद रखिए विदिशा। मालविकाग्निमित्रम शुंगों के समय में इस नगर का राजनीतिक महत्व था। साम्राज्य में आप देखेंगे पश्चिम में देखरेख के लिए वहाँ दूसरी राजधानी भी स्थापित हुआ करती थी। शुंग राजकुमार अग्निमित्र सम्राट के प्रतिनिधि के रूप में रहने लगे। इस समय आप देख सकते हैं कालिदास की है ये रचना, आपको याद रखना चाहिए। मालविकाग्निमित्रम क्या होता है, इसमें कई बार क्वेश्चन आ जाता है।
पर्यटन की बात करें तो उदयगिरी गुफाएं हो गई, होलियोडोरस का पिलय, विजय मंदिर, महादेवी मंदिर और हिडोला मंदिर, बजमठ मंदिर, दशावतार मंदिर, गडरमल मंदिर, गिरधरी मंदिर, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे विदिशा में। सम्राट अशोक की महारानी महादेवी विदिशा की ही थी, जिनसे उन्होंने शादी की थी। क्या की थी? शादी की थी। तो ये भी याद रखिए। इसके बाद आप देखिए जैन धर्म तीर्थकर शीतलनाथ जी का जन्म भी विदिशा में हुआ था। यहाँ सम्राट अशोक हलाली परियोजना बहुउद्देशीय परियोजना हलाली नदी पर है। और ग्यारसपुर एक प्राचीन स्थल, अनेक प्राचीन यहाँ है। गंज बासौदा में कृषि महाविद्यालय आपको देखने को मिलेगा। हेलियोडोरस स्तंभ, इसका निर्माण 110 ईसा पूर्व में हेलियोडोरस ने कराया था, जो भारतीय यूनानी राजा शुंग राजा भागवत के दरबार में आया था। और याद रखिए ये शैव धर्म से संबंधित है। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक चना उत्पादक जिला भी आपका विदिशा है। विदिशा एक कृषि प्रधान जिला है। यहाँ बेतवा, हलाली और बीना नदियों का प्रभावित भी यहाँ से निकलती है, यहाँ से जाती है। मतलब 7371 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें तो 70.5%, लिंग अनुपात 896 देखने को मिलेगा आपको। सागर की बात करें तो सागर जिला आप देखते हैं कि सागर का इतिहास 1660 से आरंभ होता है। उदन शाह ने तालाब के किनारे स्थित वर्तमान किले के स्थान पर एक छोटे किले का निर्माण करवाया कर उस पर परकोटा नाम का गांव बसाया। निहाल शाह के वंशज उदन शाह द्वारा बसाया गया वही छोटा सा गांव आज सागर के नाम में जाना जाता है। परकोटा आप शहर के बीचों बीच में स्थित है, एक मोहल्ला, तो ये भी आप लोग याद रखिए। बस्ती का निर्माण पेशवा के अधिकारी गोविंद राव पंडित ने करवाया था। 1735 के बाद सागर पेशवा के आधिपत्य में आ जाता है और तब गोविंद राव पंडित सागर और आसपास के क्षेत्र का प्रभारी था। समझा जाता है कि इसका नाम सागर उस विशाल सरोवर के कारण पड़ा था जिसके किनारे बसा था। एरन गांव में पुरावशेषों का विशाल संलग्न है और गुप्त काल में अभिलेख प्राप्त हुए हैं एरन से। एरन में आप देखते हैं सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय प्रमाण गुप्त काल में मिलता है। ईसा पूर्व के एक लेख से पता चलता है कि गुप्त नरेश भानुगुप्त का सामंत ईसवी पूर्व, ठीक है, याद रखिए, गोपाल हूणों के विरुद्ध युद्ध करता मारा गया, उसकी पत्नी उसके सबके साथ सती हो गई, तो याद रखिए ये भी। राहतगढ़ में किला और है और राहतगढ़ जलप्रपात भी प्रसिद्ध है। सागर में धमौनी उर्स भी लगता है। बाबा मस्तानी अली शाही की मजार पर अप्रैल मई में उर्स लगता है। बलजीत शाही की मजार जिन्हें अबुल फजल का गुरु समझा जाता है। 1920 में रतौन सागर में माखनलाल चतुर्वेदी के नेतृत्व में कसाई खारा आंदोलन भी चला था, ये भी याद रखिए। 1946 में प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय स्थापित हुआ था। 1983 में इसका नाम हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय रख दिया गया। केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा 2008 में मिला था।
सागर में rock phosphate, soap stone, granite, dolomite आदि खनिज भी। रहली में सूर्य मंदिर है जिसका पास सोनार और देहा नदियों का संगम भी है। आगासौद में ओमान की सहायता से तेल रिफाइनरी स्थापित की गई है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी भी आपको सागर में देखने को मिलेगा। मंगलगिरी जैन तीर्थ भी आपका सागर में देखने को मिलेगा। यहाँ का प्रसिद्ध गांव औद्योगिक विकास केंद्र भी है। स्टील कॉम्प्लेक्स भी आप देखेंगे सागर में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादोही, ये भी आपको देखने को मिलेगा यहाँ, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, सेना के महारेजिमेंट का मुख्यालय भी सागर में। Madhya Pradesh police college forensic science laboratory ये भी सागर में। बीना में कीटनाशक संयंत्र स्थापित है। बीना रेलवे स्टेशन रेलवे जंक्शन भी है। माप तौल प्रशिक्षण केंद्र भी सागर में। आवरचंद की गुफाएं गधेरी नदी घाटी में, ये भी सागर में ही देखने को मिलेंगी। या सोनार, देहा, धसन, बीना आदि नदियां भी बहती हैं यहाँ से। क्षेत्रफल की बात करें तो 10,252 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है सागर। सागर की साक्षरता की बात करें 76.5% और लिंगानुपात ये आप देखेंगे 853 है। उज्जैन मध्य प्रदेश का एक प्राचीनतम जिला है। इस जिले में आप देखते हैं कि क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। और विक्रमादित्य के राज्य की राजधानी भी रहा है। आज जो नगर उज्जैन के नाम से जानते हैं इसे आप लोग अवंतिका, उज्जैनी, विशाल, पितिकल्पा, कुमुदवती, स्वर्ण सिंगा, अमरावती, इन नामों से भी जानते थे। एक तरह से आपके उज्जैन के अन्य नाम है। इसे कालिदास की नगरी के नाम से भी जानते हैं। हर 12 वर्ष में सिंहस्थ कुंभ मेला भी लगता है। भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकाल इस नगरी में है। 2016 में आप सभी जानते हैं कि कुंभ मेला भी लगा था। महाकाल की नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं इसे। कालिदास ने मेघदूत में उज्जैनी का सुंदर वर्णन भी किया है। महाकवि कालिदास सम्राट विक्रमादित्य के दरबार में नवरत्नों में शामिल भी थे। 6वीं और 7वीं शताब्दी में उज्जैन गणित और खगोल विज्ञान का प्रमुख केंद्र भी रहा है। ब्रह्मगुप्त ने शून्य का प्रथम बार प्रयोग यहीं किया था उज्जैन में। उज्जैनी को भारत के सांस्कृतिक कार्य का मणि चक्र भी माना जाता है। 600 ईसा पूर्व में भारत में स्थित 16 महाजनपदों में शामिल था उज्जैन। महान अशोक सम्राट बनने से पहले यहाँ का राज्यपाल हुआ करता था उज्जैन का उज्जैनी। संदीपनी आश्रम भी देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप देखते हैं भगवान कृष्ण, बलराम और सुदामा ने शिक्षा ग्रहण ली। इसे मंदिर और मूर्तियों का नगर भी कहते हैं उज्जैन को। यहाँ कालिदास अकादमी भी स्थापित है, जहाँ आप देखते हैं कि प्रतिवर्ष कालिदास समारोह भी आयोजित होता है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र भी उज्जैन में आपको देखने को मिलेगा। 2008 में आप देखते हैं कि महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना भी आपकी उज्जैन में हुई थी। कायथा, जूना, एरवास और नागदा नामक स्थान पुरातात्विक स्थल ये भी देखने। उज्जैन में ज्ञान हब की स्थापना की गई। मध्य प्रदेश की सबसे अधिक अनुसूचित जाति भी यहीं निवास करती है उज्जैन में। सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन भी उज्जैन में होता है। महाकालेश्वर मंदिर, उज्जैन के महाकालेश्वर की मान्यता भारत के प्रमुख 12 ज्योतिर्लिंगों में से है। महाकालेश्वर मंदिर का महात्मा विभिन्न पुराणों में वर्णन भी देखने को मिलेगा। तुलसीदास ने संस्कृत साहित्य के अनेक एक तरह से वर्णन भी किया है।
तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। भरथरी की गुफाएं, तो याद रखिए 11वीं सदी की एक मंदिर के अवशेष भी जिसमें उत्तरवर्ती दौर में जीर्णोद्धार होता रहा है। यहाँ बड़े गणेश मंदिर, चिंतामन गणेश, हरिसिद्ध मंदिर, सिद्धावत काल भैरव मंदिर, संदीपनी आश्रम, गढ़ कालिका मंदिर, गोपाल मंदिर, नवग्रह मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर, 24 खंबा, चंपा की बावड़ी, भैंस टेकरी स्तूप, जंतर मंतर, रूमी का मकबरा, गोपाल मंदिर। गोपाल मंदिर भी आपका उज्जैन नगर का दूसरा सबसे बड़ा मंदिर है, इसे भी याद रखिएगा। और मंदिर का निर्माण महाराजा दौलतराव सिंधिया की महारानी बायजाबाई ने सन 1833 के आसपास करवाया था। मंदिर में कृष्ण गोपाल प्रतिमा भी है, ये भी याद रखिए। जंतर मंतर की स्थापना आप सभी जानते हैं कि जयसिंह ने करवाई थी। खगोली वेधशाला। उज्जैन में कॉटन सीड साल्वेंट प्लांट भी है। नागदा में कृत्रिम रेशे बनाने का कारखाना, ये नागदा वही है जिसे जिला बनाने की बात की जा रही है। कलरिंग प्लांट, रंगाई फर्नीचर, ये भी आपको उज्जैन में। मालवा उत्सव मांडू उज्जैन इंदौर का संयुक्त आयोजन 1991 में आरंभ हुआ था। यहाँ से चंबल, छिपरा, गंभीर और छोटी काली सिंध नदियाँ भी बहती हैं। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो 6091 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। साक्षरता 72.3 है, लिंग अनुपात 955 है, ये भी याद रखिएगा। खंडवा की अगर हम लोग बात करें, अगला जिला आपका खंडवा है। मध्य प्रदेश के खंडवा जिले को दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। यह जिला नर्मदा और ताप्ती नदी घाटी में के मध्य बसा हुआ है। खंडवा इंदौर संभाग में आता है, ये भी याद रखिए। ओंकारेश्वर सिंगाजी यहाँ का लोकप्रिय पवित्र दर्शनीय स्थल है। ओंकारेश्वर भारत के 12 ज्योतिर्लिंगों में शुमार भी है। हनुमंतिया टापू जिस पर आप देखते हैं जल महोत्सव आयोजन होता है, ये भी याद रखिए। कपास उत्पादन के कारण इस जिले को सुनहरा जिला भी कहते हैं। किसे? खंडवा को। खंडवा को गांजा उत्पादक जिला भी है खंडवा। वैसे गंजेड़ियों का स्वर्ग भी कहते हैं, गंजेड़ियों जो गांजा पीता हो। संत सिंगाजी की समाधि भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ हर वर्ष मंधाता मेले का आयोजन भी होता है। ओंकारेश्वर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग भी देखने को मिलेगा। ओंकारेश्वर नेशनल पार्क भी आपको खंडवा में देखने को मिलेगा। कहाँ? खंडवा में। हरसूद नर्मदा नदी के किनारे 15वीं सदी का यहाँ नगर है जो इंदिरा सागर बांध के कारण डूब गया था। इसे छनेरा नया हरसूद गांव में बसाया गया। पुनासा ग्राम इंदिरा गांधी सागर परियोजना स्थापित है यहाँ पुनासा ग्राम में। ओंकारेश्वर गुरुद्वारा नानक देव जी ने बनवाया था। काजल रानी गुफा, सतमत्तिका गुफाएं भी आपको देखने को मिलेगी। दादा धुनी वाले का आश्रम भी खंडवा में। वीर खाला प्राचीन मंदिर, सुरमानिया मंधाता अभ्यारण्य, सुभद्रा कुमारी चौहान का विवाह यहीं हुआ था खंडवा में। माखनलाल चतुर्वेदी की कर्मस्थली भी रहा है, उन्होंने कर्म भूमि समाचार पत्र प्रकाशित किया था यहीं से। फिल्म अभिनेता अशोक कुमार और किशोर कुमार का जन्म भी खंडवा में हुआ। यहाँ आप देखिए घंटा घर, ओमकारेश्वर, मंधाता आदि गुरु शंकराचार्य गुफा, सागर बांध, दादा धुनी वाले दरबार, तुलजा भवानी मंदिर, नवचंडी देवी धाम, नागचुन बांध, गौरी कुंजा आदि। यहाँ नर्मदा ताप्ती नदी देखने को मिलेगी।
और नर्मदा। क्षेत्रफल की बात करें तो 6209 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। साक्षरता की बात करें तो 66.4% है। लिंगानुपात की बात करें 943 देखने को मिलेगी। बालाघाट, बालाघाट आप देखते हैं दक्षिण मध्य प्रदेश का एक शांत और सुंदर छोटा सा शहर है और सतपुड़ा पर्वतमाला के छोर पर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ की सीमा पर बसा हुआ है आपका क्या बालाघाट। बालाघाट जबलपुर संभाग का जिला है, याद रखिए। और माना जाता है कि पहले बुरा या बुरहा के नाम से जाना जाता था, बाद में इसका नाम बालाघाट पड़ा। इस बात का कोई प्रमाण छोड़िए। कृषि और आप देखें, कृषि और खनिज धान, मोटा अनाज और दलहन बैल बैनगंगा नदी घाटी के उपजाऊ क्षेत्र में उगाई जाती है। अब देखिए पानी होगा तो उगाएंगे, उसमें शक क्या है। भरेली एशिया की सबसे बड़ी मैग्नीज खान भी है। काली मूछ वाली धान का बहुत अधिक मात्रा में उत्पादन भी होता है। बालाघाट में लांजी का किला काफ़ी प्रसिद्ध है, ये भी याद रखिएगा। बालाखंड में आप जानते हैं बालाखंड का लिंगानुपात सबसे सही है बालाघाट का 1021, और जो मध्य प्रदेश के सबसे अधिक है। मलाजखंड भारत का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक भी है। मलाजखंड को तांबा नगरी के नाम से भी आप जानते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन वाला जिला भी आपका। फॉरेस्ट रेंजर प्रशिक्षण केंद्र, वन राजकीय राजकीय महाविद्यालय, ये भी आप देखेंगे आपका बालाघाट में। वन प्रबंधन शिक्षण संस्थान केंद्र, मध्य प्रदेश का सबसे अधिक तालाबों की सिंचाई से यही होती है। धोती बांध 1911-13 में मध्य बैनगंगा नदी पर बनाया गया था। बालाघाट को मैग्नीज की नगरी भी कहते हैं, ये बता ही चुका हूँ। धान उत्पादक जिला भी है और गंगुल पारा प्रपात भी। किरनार यहाँ औद्योगिक विकास केंद्र भी देखने को मिलेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार इस जिले में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि हुई है। बालाघाट में सबसे अधिक बांस भी पाया जाता है। पर्यटन धार्मिक लांजी मंदिर आप देख सकते हैं, किला नल महेश्वर, नहल सारा बांध, धोती बांध, रामपल्ली मंदिर और हाथा बावली, नंगुलपुरा टैंक, झरना। क्षेत्रफल की बात करें तो ये 9200 आपको देखने को मिलेगा, 29 वर्ग किलोमीटर। साक्षरता की दर की बात करें तो 70.2% देख सकते हैं आप लोग, ये भी आप लोग याद रखिए। सतना, सतना आप देखिए कि ये रीवा संभाग में पड़ता है। सतना यहाँ बहने वाली सतना नदी के कारण पड़ा है इसका नाम। पहले इसे विंध्य प्रदेश या प्रवेश द्वार भी कहते थे विंध्य प्रदेश का। सतना अब एक औद्योगिक शहर के रूप में भी जानते हैं। बिरला घराने के सीमेंट के दो कारखाने भी आपको देखने को मिलेंगे सतना में। और सीमेंट और Mehar cement, universal cable factory, एक पेज में सीमेंट। इसका अलावा आप देखेंगे बीड़ी उत्पादकों के कई कारखाने भी आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर भरहुत में अशोक के स्तूप के अवशेष भी प्राप्त हुए। इसकी खोज की बात करें तो अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। चित्रकूट और मेहर सतना जिले में ही पड़ता है। इन दोनों को राज्य शासन ने पवित्र नगर भी घोषित किया हुआ है, ये भी आप लोग जानते होंगे।
मेहर में मेहर माता का मंदिर, जहाँ मंदिर आप देखते हैं कि मेला भी आयोजित होता है। मेहर में आप देखते हैं उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत महाविद्यालय भी देखने को मिलेगा। मझगांव में आप देखेंगे हीरे भंडार भी देखने को मिलेंगे। चिंतकूट मंदाकिनी नदी के किनारे बसा हुआ है। यह भगवान राम ने वनवास का समय भी व्यतीत किया था माना जाता है। चित्रकूट में अनुसुईया आश्रम भी आपको देखने को मिलेगा, जहां ब्रह्मा विष्णु महेश ने बाल अवतार में जन्म लिया था। ठीक है, यहाँ आप देखेंगे चित्रकूट में और भी स्थल हैं, राम भरत मिलन स्थल, भारत कोप, हनुमान धारा, सीता रसोई और गुप्त गोदावरी, राम के पदचिन्ह, कादम्बरी पर्वत, ये भी देखने को मिलेगा। रामबन में तुलसी संग्रहालय भी आप देखने को मिलेगा। मेहर फैक्ट्री 1988-81 की बात है। महात्मा गांधी चित्रकूट महाविद्यालय भी आपको देखने को मिलेगा। ग्रामोदय विश्वविद्यालय। नागौद इस स्थान से गुप्तकालीन नाचना कुठार, शिव पार्वती मंदिर भी मिले हुए हैं। वीरसिंहपुर में आप देखेंगे 500 मेगावाट की ताप विद्युत इकाई की स्थापना भी की जा रही है, ये भी याद रखिए। गैरू चूना में प्रथम स्थान है आपका सतना। भूमराव खो में गुप्तकालीन मंदिर भी, पर्यटन के बैंकट कस मंदिर, चित्रकूट धाम, शारदा मंदिर, तुलसी संग्रहालय, शिव मंदिर, गिद्धराज मंदिर, नंदी मंदिर आदि। और टोंस, सोन, मंदाकिनी, पेंस, ये भी नदी, चित्रकूट धाम, जलप्रपात भी। क्षेत्रफल की बात करें तो 7502 वर्ग किलोमीटर और साक्षरता 72.2, लिंग अनुपात 926 है। रीवा, तो याद रखिए भूतपूर्व रीवा रियासत हुआ करता थी और 1400 के ईस्वी के बघेल राजपूतों द्वारा इसे की गई थी इसकी स्थापना। मुगल सम्राट अकबर द्वारा बांधवगढ़ नगर की को ध्वस्त किया गया और रीवा महत्वपूर्ण नगर बना 1857 में। रीवा रियासत की राजधानी भी रहा है, ये भी अच्छी बात है। बाद में अंग्रेजों के पास चला गया। ब्रिटिश बघेलखंड एजेंसी की राजधानी भी रहा है रीवा। रीवा आप जानते हैं सफ़ेद शेरों की भूमि भी कहा जाता है, तानसेन की नगरी भी कहते हैं इसे। यहीं राजा रामचंद्र के दरबार में तानसेन रहते थे, मालूम है आपको। 1956 में पूर्व विंध्य प्रदेश की राजधानी और पूर्व में नाम इसका भत्ता था। रीवा संभाग जिला है, ठीक है। रीवा शहर में बिछिया नदी के किनारे बसा हुआ है। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात चचाई 130 मीटर ऊंचा है। भीयर नदी पर है बहुटी और केवटी जलप्रपात। मध्य प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल भी आपका यहाँ है। आम अनुसंधान केंद्र गोविंदगढ़ में स्थित है। रीवा में सुपाड़ा के खिलौने, सुपाड़ी के खीर। रीवा में आप जानते हैं महामृत्युंजय मेला भी आयोजित होता है। विशेष आर्थिक क्षेत्र भी है। पुलिस मोटर वर्कशॉप भी है। मध्य प्रदेश का पुलिस वाहन प्रशिक्षण साल गोविंदगढ़ में देखने, गोविंदगढ़ सफेद शेरों के लिए विख्यात है। पुरातत्व अभिलेखागार एवं संग्रहालय 1956 में आपको देखने को मिलेगा। वन विभाग का फॉरेस्ट गार्ड ट्रेनिंग स्कूल, यहाँ पर कॉन्ड्रम चूना पत्थर और डोलोमाइट, गेरू बॉक्साइड, ये आपके खनिज भी मिलते रहते हैं। कृषि महाविद्यालय भी। सिरमौर में टोंस जल विद्युत केंद्र, रीवा में त्योंधर पुरातात्विक स्थल भी देखने को मिलेंगे।
पैलेस संग्रहालय भी गोविंदपुरा रीवा में। सोन नदी पर आप देखेंगे बाणसागर परियोजना का मुख्यालय रीवा में ही। यहाँ आप देख सकते हैं कि 6287 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। एक बात और याद रखिए इसमें कि आपका जो साक्षरता है 71.1, लेकिन लिंगानुपात याद रखिए कि मध्य प्रदेश का जो लिंगानुपात है ना 931, ये रीवा का भी है, ये भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है आपसे। अब हम बात कर लेते हैं जबलपुर के बारे में। पुराणों किंवदंतियों के अनुसार इस शहर का पहले नाम जवालीपुरम हुआ करता था। आप जानते हैं कि एक जवाली ऋषि हुआ करते थे, उन्हीं के नाम पर, ठीक है। और इसे पुराने समय में आप देखते हैं त्रिपुरी भी आपका यहीं आसपास हुआ करता था। राजपूत काल में त्रिपुरी कलचुरी की वंश की राजधानी भी रहा है। और जबलपुर संभाग है, ठीक है, जबलपुर नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। 1939 का कांग्रेस का अधिवेशन त्रिपुरी में हुआ था। त्रिपुर संकट के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह 1923 में यहीं हुआ था। मध्य प्रदेश के संस्कार राजधानी और संगमरमर की राजधानी भी आप लोग जानते हैं। मध्य प्रदेश के से जबलपुर की बात कर रहा हूँ, संस्कार राजधानी और आप जानते हैं न्यायिक राजधानी। जबलपुर में मध्य प्रदेश का पहला रत्न परिष्करण केंद्र स्थापित भी किया गया था। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय भी आप देखते हैं कि जबलपुर में, खंडपीठ इसकी इंदौर और ग्वालियर में है। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान का क्षेत्रीय कार्यालय भी आपको जबलपुर में देखने को मिलेगा। जबलपुर में हैवी व्हीकल कारखाना, gun carriage factory, ordnance factory, ये भी आपको जबलपुर में देखने को मिलेगा। भेड़ाघाट जलप्रपात और संगमरमर के लिए भी आपका जबलपुर जाना जाता है। बरेला गांव में रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, रानी दुर्गावती, लक्ष्मीबाई नहीं, रानी दुर्गावती की समाधि भी देखने को मिलेगी। रानी दुर्गावती संग्रहालय 1975 में आपका जबलपुर में ही स्थापित किया गया था। प्रदेश का पहला कृषि विश्वविद्यालय यानी कि जवाहरलाल नेहरू विद्यालय कृषि विद्यालय जबलपुर में ही स्थापित किया गया था। मध्य प्रदेश का टेबल टेनिस एसोसिएशन 1975 में इसकी स्थापना और बैडमिंटन एसोसिएशन 1946 में, ये आपका कहाँ, जबलपुर में ही। मध्य प्रदेश का एकमात्र रेलवे जोन भी है, आप जानते हैं। मध्य प्रदेश ताप विद्युत केंद्र भी आपका है। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र भी आपका जबलपुर में, और मध्य प्रदेश का राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण भी जबलपुर में। मध्य प्रदेश का सबसे अधिक साक्षर जिला 81.1% ये आपका कौन है, जबलपुर। एनसीसी प्रशिक्षण कॉलेज महिला स्थापित किया गया है यहाँ, और ग्वालियर में भी आप देखते हैं। रूपनाथ में सम्राट अशोक का अभिलेख भी आपको देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और उसके बाद आपको याद रखना है जबलपुर में लोह अयस्क, सीसा, सुरमा, धिया पत्थर, चूना पत्थर, तांबा, गेहूं, फेल्सपार, संगमरमर ये भी देखने को मिलेगा। National institute of design Jabalpur में देखने को मिलेगा। पोस्ट एंड टेलीग्राफ वर्कशॉप 1943-44 में, ये भी आपका कहाँ देखने को? जबलपुर में। जबलपुर में महात्मा गांधी सामुदायिक प्रशिक्षण केंद्र भी देखने को मिलेगा। नर्मदा नदी की सहायक नदी बरगी पर रानी अवंतीबाई जल विद्युत परियोजना है। महर्षि यौगिक वैदिक विश्वविद्यालय ये भी आपका जबलपुर में। पर्यटन स्थल की बात करें तो मदन महल किला, रानी दुर्गावती संग्रहालय, पिसनहारी की मंडिया, 64 योगिनी मंदिर, त्रिपुरी सुंदरी मंदिर, दुमना नेचर पार्क, बरगी बांध, धुआंधार, बेड़ा घाट, धुआंधार, तिलवारा घाट, बेड़ा घाट, तेवर, ये सभी भी आपके जबलपुर में। मदन महल का निर्माण आप जानते हैं गोंड राजा मदन शाह द्वारा लगभग आपका 1100 ईस्वी के आसपास कराया गया था। तेलवारा घाट पर महात्मा गांधी की अस्थियों को विसर्जित किया गया था, ये भी याद रखिए, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तिगबा में आप देखते हैं कि गुप्तकालीन मंदिर भी आपको देखने को मिले। घाट बेड़ा घाट, तिलवारा घाट, जिलहरी घाट, ग्वारी घाट, उमा घाट, खारी घाट, लमेटा घाट, सिद्ध घाट, दरोगा घाट, सरस्वती घाट, झांसी घाट, गोरेया घाट, घाट पिंडरई, भिटोली घाट, ये सभी आप समझ रहे हैं, इन्हें जानते हैं। और जमतारा घाट, नंदे का केशवर घाट, ये जबलपुर में ही देखने को। क्षेत्रफल की बात करें तो 5121 वर्ग किलोमीटर, लिंगानुपात 929 है। एक जिला है हरदा। हरदा जिला 1998 में होशंगाबाद से विभाजित करके बनाया गया था, यानी कि 1958 के पहले आपका हरदा होशंगाबाद का हिस्सा हुआ करता था। और मध्य प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है हरदा 2011 की जनगणना के अनुसार। और देखिए निवाड़ी जब से जिला बना हुआ है तब से निवाड़ी सबसे छोटा जनसंख्या में। अगर क्वेश्चंस में आपके में लिख के आता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला हरदा है, ठीक है, उसमें ऑप्शन हो तो लगा देना। यहाँ पर स्थित हंडिया ऐतिहासिक स्थल ब्रिटिश काल में यहाँ प्रशासनिक इकाई भी थी। इस जिले में आप देखेंगे अधिकांश भूमि नर्मदा नदी से जल सिंचित मिलता है। कान्हा बाबा का मंदिर भी है सोडलपुर में, जहाँ कान्हा बाबा का मेला भी लगता है। महात्मा गांधी ने हरिजन कल्याण के लिए हरदा का दौरा भी किया था। 15 अगस्त 1947 को विराठाजी ने हरदा पुलिस स्टेशन पर तिरंगा भी फहराया था। बोरी अभ्यारण्य का कुछ भाग हरदा जिले में पड़ता है। हरदा के हंडिया में अकबर के नौ रत्नों में से मुल्ला दो प्याजा अबुल हसन की मजार भी है। हरदा औद्योगिक विकास केंद्र भी है। मध्य प्रदेश का सबसे अधिक कृषि औसत जोत भी वाला जिला हरदा है। तेली की सराय भी आपकी हंडिया में स्थित है जो हरदा में है। हरदा का लिंगानुपात बात करें 935 और साक्षरता 72.50 है। तो ये थे कुछ मध्य प्रदेश के आपके पॉइंट जो इम्पोर्टेंट एक तरह से आप कह सकते हैं महत्वपूर्ण पॉइंट है, इन्हें आप लोग देख लीजिएगा। एक दो क्वेश्चंस आप सोचिए कि 2 3 4 क्वेश्चंस आपके आने की पूरी संभावना रहती है हर एग्जाम में। चलिए मिलते रहेंगे हम लोग नई नई क्लासों में, आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।